दोस्तों, भगवान बुद्ध ने सत्य ही कहा है, तुम हे ही किच्चंग आतप्पंग अखा तारो तथागता। इसका मतलब है कि सफलता के लिए आपको स्वयं ही मेहनत करना है, शिक्षक का काम केवल मार्ग दिखलाना है। नमस्कार दोस्तों, बहुत दिनों के बाद YouTube पर आपके समक्ष उपस्थित हुआ हूं और इसके लिए थोड़ा क्षमा प्रार्थी भी हूं, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि ऑफलाइन क्लास खुलने के बाद तोमर सर की व्यस्तता थोड़ी बढ़ जाती है। विश्वास एजुकेशन के अपने खुद के तीन ब्रांचेज हैं, अहमदाबाद, गांधीनगर, भावनगर। उन तीनों में बारी बारी से सेमिनार लेना, सेमिनार के बाद फ्री लेक्चर कंडक्ट करना, डेमो लेक्चर। और आप सभी जानते हैं कि तोमर सर का एजुकेशन के क्षेत्र में राजस्थान से भी एक पुराना नाता है, तो अजमेर भी हम पढ़ाने चले जाते हैं, तो कभी-कभी वहाँ भी जाना पड़ता है। तो लॉकडाउन के खुलने के बाद सभी प्रेशर एक साथ आ गए। इस कारण से आज मैं फ्री होकर समय निकालकर मैंने सोचा कि आपके साथ थोड़ी चर्चा करूं। दोस्तों, अहमदाबाद और गांधीनगर और भावनगर तीनों ही जगहों पर फ्री सेमिनार कंप्लीट हो चुका है। जो बच्चे सेमिनार में आए थे उन सबों को विस्तृत जानकारी थोड़ी बहुत आपको भी आज दे देंगे, हमने सेमिनार में दिया। और आज जो मैं जानकारी दूंगा वो विदाउट पीपीटी होगा, आपको बढ़िया लगेगा। भावनगर में इस बार हमने एक नया आ, क्या कहते हैं शुरुआत किया है। आप देख रहे हैं भारत डिजिटल क्लास पे मैं विधिवत रूप से जुड़ा हुआ हूं पिछले अगस्त से, और मेरा आईएएस फुल कोर्स पैकेज चल रहा है। पैंसठ परसेंट हमने लेक्चर लिया है इसमें, अभी तक में पैंतीस परसेंट का काम और अभी बाकी है। दोस्तों, इसी के साथ भारत पब्लिकेशन से दो किताबें भी प्रकाशित हो चुकी हैं, एक सुपर 25 मॉक टेस्ट और एक भारत का बंधारण। सुपर 25 मॉक टेस्ट मेरे नेतृत्व में चार लोगों ने मिलकर लिखा है, हमीर राठौर, सतीश भाई कोतर और सिद्धार्थ भाई। और भारत की बंधारण और राज व्यवस्था मैंने अकेले ही लिखा है, 800 पन्ने की किताब है, एक बार पढ़िएगा। मार्केट में जाने के बाद जो उसका रिस्पॉन्स आया है तो एक बार उस किताब को पढ़िएगा, लेकिन दोनों ही भारत प्रकाशन से पब्लिश हुआ है। तो भारत डिजिटल क्लास में जुड़ने के बाद मुझे अनुभव हुआ कि गुजरात का पार्ट जो है हमीर लोगों का काफ़ी मजबूत है। गुजरात का इतिहास, कल्चर, भूगोल, मैथ, रीजनिंग, और नो डाउट अपना बड़ाई नहीं करते हैं, लेकिन भारत का इतिहास, भारत का भूगोल, संविधान, साइंस टेक मेरा भी उतना ही मजबूत है। तो अगर ये कॉम्बिनेशन भावनगर में हो जाए, क्योंकि अहमदाबाद और गांधीनगर से थोड़ा फैकल्टी आने में दिक्कत होती थी भावनगर, वो उनको चार घंटे आना, चार घंटे जाना, और इनका ये पार्ट मजबूत था ही, तो इसलिए भावनगर में हम लोगों ने एक ज्वाइंट सेशन शुरू किया है संयुक्त उपक्रम में कि Vishwas education Bharat academy, Vishwas education private limited और भारत एकेडमी के संयुक्त उपक्रम में, और गांधीनगर अहमदाबाद में विश्वास एजुकेशन प्राइवेट लिमिटेड स्वतंत्र अपने तरीके से UPSC और GPSC के लिए है। तो आज आपके सामने हम प्रस्तुत हुए हैं कि ऑफलाइन नए बैच का जाहिरात करेंगे, किस तारीख से शुरू हो रहा है। अगर आप जुड़ना चाहते हैं तो उसके नंबर्स भी आपके सामने होंगे, आप जुड़ सकते हैं। और क्लासेस का डेमो का पार्ट पूरा हो चुका है। भावनगर में अभी डेमो बाकी है, जो कि 22 तारीख से लेकर के 26 तारीख तक, 22, 23, 24, 25, 26 तक फ्री डेमो लेक्चर है। भावनगर के लड़के यदि आना चाहते हों तो अभी उनका नंबर भी फ्लैश होगा, वो उस पर रजिस्ट्रेशन करा करके यहाँ का क्लास पूरी तरह से सभी नौकरी, स्कूल सबको ध्यान में रखते हुए शाम को 7 से 9 रखा गया है, जिससे कि आप आकर के क्लास ज्वाइन कर सकें और, और हमारे और भारत एकेडमी के गुणवत्ता का लाभ उठा सकें। तो दोस्तों, आज आपको UPSC और GPSC के बीच <clears throat> तैयारी में क्या अंतर होगा, जो मैंने ऑफलाइन क्लास में सेमिनार लिया है वो भी बताते जाएंगे, और उसके बाद आपको अंत में जाहिरात करेंगे कि नए बैच की शुरुआत कब से होगी, यानी बस अब हो चुकी है समझिए। और उसका गांधीनगर में क्या टाइमिंग होगा, अहमदाबाद में क्या टाइमिंग होगा और भावनगर में नए बैच का समय क्या होगा। तो आज का लेक्चर दोस्तों परंपरा से हटकर तोमर सर आपके सामने विदाउट पीपीटी शुरू करने जा रहे हैं। दोस्तों हम सभी जानते हैं कि गुजरात में हम ही नहीं सभी क्लास के लोग सेमिनार के समय जीपीएससी के ये कहा करते हैं कि जीपीएससी का सिलेबस और UPSC का सिलेबस एक जैसा हो गया है। मैं भी कहता हूं, बाकी लोग भी कहते हैं। तो अगर मैं मेरे पास अनुभव है तो बाकियों के पास भी अनुभव है। हो सकता है कि हम सब एक ही भाषा बोल रहे हैं, कोई गलत नहीं बोल रहा है। लेकिन अगर आप इसका सूक्ष्म विश्लेषण करेंगे तो जीपीएससी और आईएएस का सिलेबस सिलेबस हो सकता है एक हो, लेकिन परीक्षा में पूछे जाने वाले प्रश्नों के नेचर में दोस्तों बहुत अंतर होता है। वो मैं आपको तर्कों से आगे सिद्ध करूंगा। और इसलिए मेरा हमेशा, आज मैं ऑन कैमरा बोल रहा हूं, मेरा हमेशा सलाह होता है कि जीपीएससी की तैयारी नहीं करनी है, UPSC की तैयारी ही करनी है। उसमें जीपीएससी अपने आप समाहित हो जाएगा, केवल और केवल उसमें गुजरात पोर्शन को अपने को जोड़ना पड़ेगा। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। सबसे पहले एक तरफ हमने लिखा UPSC, आज एकदम फ्री फील कर रहे हैं विदाउट पीपीटी, जो मेरे दिमाग में आएगा वो आपके सामने कहेंगे। और एक है अपना जीपीएससी। UPSC क्या है? तो UPSC दिल्ली में स्थापित एक कमीशन है, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन, जिसका काम है भारत सरकार को क्लास वन और क्लास टू अधिकारी की नियुक्ति के लिए परीक्षा लेकर के सलाह देना कि ये आपके लिए योग्य है, क्लास वन और क्लास टू अधिकारी। जीपीएससी का भी यही काम है कि गुजरात सरकार में क्लास वन और क्लास टू अधिकारी के लिए नियुक्ति के लिए परीक्षा लेकर के सरकार को रिकमेंड करना। लेकिन जीपीएससी के अंदर कुछ क्लास थ्री, जिसको कि यहाँ के लोकल भाषा में लोग सुपर क्लास थ्री नाम दिए, अरे सुपर तो सिनेमा थोड़े सुपर डुपर हिट होगा।
पे बैंड या तो क्लास थ्री का होगा या क्लास टू का होगा, इसमें सुपर और डुपर क्या होता है, तो ये नॉलेज होना चाहिए, ठीक है। तो कुछ क्लास थ्री के लिए जीपीएससी को दिया गया है एग्जाम लेने हेतु, जैसे DySO, नायब मामलतदार, STI, इस प्रकार के कुछ एग्जाम भी जीपीएससी कंडक्ट करती है। अब UPSC किसी भी प्रकार के भारत सरकार के क्लास वन टू एग्जाम को कंडक्ट करती है। तो अगर मान लीजिए आप इंजीनियर हैं और केंद्र सरकार में इंजीनियरिंग में जाना चाहते हैं, इंजीनियर बनना चाहते हैं, तो इंडियन इंजीनियरिंग सर्विस उस एग्जाम का नाम होगा। अगर आप डॉक्टर हैं और केंद्र सरकार में आप जाना चाहते हैं तो कंबाइंड मेडिकल सर्विस होगा। अगर आप सेना में क्लास टू ऑफिसर बनना चाहते हैं तो ग्रेजुएशन के बाद यदि आप जा रहे हैं तो कंबाइंड डिफेंस सर्विस, और बारहवां धोरन के बाद जा रहे हैं तो एनडीए। इसी प्रकार अगर आप बारहवां धोरन के बाद रेलवे में इंजीनियर बनना चाहते हैं तो एससीआरए की एग्जाम होती है। इस प्रकार से कई एग्जाम कंडक्ट करती है UPSC. उनमें से एक एग्जाम है जिसका नाम है सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन, सिविल सेवा परीक्षा। जैसे जीपीएससी अभी हाल फिलहाल में लोकप्रिय अवस्था में एक एग्जाम क्लास वन टू का कंडक्ट करती है, एक एग्जाम STI का कंडक्ट करती है, एक एग्जाम पीआई का कंडक्ट करती है, ऐसे तो ये कई परीक्षा लेता है, और एक एग्जाम DySO नायब मामलतदार के लिए करती है। UPSC भी कई प्रकार का एग्जाम कंडक्ट करती है, IES, combined medical service, Indian statistical service, SCRA, NDA, कई प्रकार के एग्जाम कंडक्ट करती हैं जो क्लास टू और क्लास वन ऑफिसर के लिए होता है। उनमें से जो हमारे काम का एग्जाम है, क्योंकि हम देना जो चाह रहे हैं, आईएएस बनना चाह रहे हैं, तो उस परीक्षा का नाम है सिविल सेवा परीक्षा। तो हमको तैयारी UPSC का नहीं करना है दोस्तों, हमको तैयारी UPSC के अंदर लिए जाने वाले सिविल सेवा परीक्षा का करना है, ये ध्यान रखना है। अब ये सिविल सेवा परीक्षा के बारे में जानें, और जीपीएससी में हम लोग बाकियों का सिलेबस एक ही जैसा है तो क्लास वन टू के बारे में जानें, और हम लोग इस पर आधारित तुलना करें कि आखिर दोनों के बीच क्या समानता है और क्या असमानता है। तो दोस्तों शुरुआत करते हैं। सबसे पहले सिविल सेवा परीक्षा 24 पोस्ट के लिए एक एग्जाम होती है। 24 पोस्ट के लिए एक ही परीक्षा होता है। आपको आईएएस बनना है तो इसमें जब आप प्रीलिम्स पास कर जाएंगे, फर्स्ट स्टेज अभी बताते हैं, तब चॉइस भरना होता है। तो अगर आप अपना फर्स्ट चॉइस आईएएस भरते हैं और आईएएस पाने वाला रैंक यदि आपका एग्जाम में आ जाता है तो आपको आईएएस मिल जाएगा। कोई फर्स्ट चॉइस आईपीएस दे सकता है, कोई फर्स्ट चॉइस आईआरएस दे सकता है, Indian revenue service, income tax और कस्टम में क्रमशः असिस्टेंट कमिश्नर और असिस्टेंट कलेक्टर। आप चाहें तो सीबीआई में डीवाईएसपी के लिए भी यही यही एग्जाम देना है अगर आप बनना चाहते हैं तो। तो दोस्तों 24 टोटल पोस्ट है। इंडियन फॉरेन सर्विस में यदि आप जाना चाहते हैं तो यही एग्जाम है। तो टोटल 24 पोस्ट के लिए एक ही परीक्षा होती है जिसका नाम है सिविल सेवा परीक्षा, और उसमें आपका मेरिट में जो नंबर लगेगा, जो मेरिट में आपका नंबर आएगा और आपको जो आपने जो चॉइस भरा है वो दोनों जहां मैच करेगा वो आपको मिलेगा। औसतन साढ़े आठ सौ से लेकर के ग्यारह सौ के बीच जो है सीट निकलता है दोस्तों, लगभग, कभी थोड़ा कम थोड़ा ज्यादा हो जाए, लेकिन ये सीट उन 24 पोस्ट को मिला करके बनता है। अब एक सामान्य प्रक्रिया है कि जनरल कैटेगरी के लड़के हैं तो टॉप 100, इस बार तो खैर 100 भी नहीं गया मेरिट, अगर टॉप 100 में हैं तो आईएएस मिलने की संभावना है। 70-75 पे भी जाके रुक जाएगा अगर सीट कम हो जाएगा तो। पता चला कि आप अगर 150 से लेकर के 200 के बीच हैं तो आपको आईपीएस मिलेगा। इसलिए दोस्तों आज मैं यूट्यूब पर गुजरात के बच्चों के लिए ही आया हूं मेनली, कि इसलिए दोस्तों ध्यान रखिएगा कि UPSC पास कर गया है तो उसका रैंक मायने रखता है, केवल कर गया है ये इंपॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि अगर UPSC पास किया हुआ आदमी आपको UPSC पास करा सकता है तो फिर अगर उसको खुद को 500 रैंक आया होगा तो वो तो आपको 500 से नीचे ही रैंक दिलाएगा ना। अगर यही पैमाना हो कि तोमर सर नहीं पास किए हैं तो तोमर सर नहीं करवा सकते हैं, और हम पास किए हैं करवा सकते हैं, तो भाई आपका भी तो रैंक 500 है, तो आपसे पढ़ के तो हम टॉप नहीं कर सकते हैं।
तो जिस प्रकार से आप 500 वाले टॉप करा सकते हैं तो तोमर सर भी हमको टॉप करा सकते हैं। जरूरत है कि आप किनके पद चिन्हों पे चलते हैं और आप कितना मेहनत करते हैं। पास किया हुआ वाला भी पास करा सकता है और कोई 20 साल का अनुभवी आदमी भी आपको पास करा सकता है, क्योंकि अपने समय में तोमर सर भी तो UPSC दिए होंगे। बात बहुत पुरानी है, इसलिए उसका चर्चा करने का कोई जरूरत नहीं है। तो इसलिए UPSC पास करना इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट है कि आपने किस रैंक से पास किया है, उसको बहुत जरूर से ध्यान रखना है। क्यों? क्योंकि ज्ञान का तो पता उसी से लगेगा ना। पता चला कि आप कभी वेटिंग में थे, और उसके बाद अगर मान लीजिए कि आप किसी तरह पास हो गए, तो उस साल तो आप सबसे कम नंबर पाए थे पास करने वालों में से, तो हम कहाँ रहेंगे? हम वेटिंग में ही रहेंगे। आज मान लीजिए मेरा रैंक 500 के नीचे हो और हम आपको तैयारी करा रहे हैं, तो अगर यही पैमाना है कि सेलेक्टेड ही सेलेक्ट कराएगा तो, तो फिर हम आपको 500 के लायक ही ला सकते हैं। इसलिए इन सब चीज़ों पे ध्यान नहीं दीजिएगा। कोई भी एक अच्छा मेंटर जिसको किस परीक्षा पद्धति की जानकारी है, चाहे वो पास किया है या नहीं किया है, वो उस विषय का कितना जानकार है, ये इंपॉर्टेंट होता है दोस्तों। तो चलिए शुरुआत करते हैं। ठीक उसी प्रकार क्लास वन टू में 5 से 6 क्लास वन ऑफिसर के लिए पोस्ट होता है, 6-7 पोस्ट क्लास टू के लिए होता है। जैसे डीवाईएसपी बनना है तो क्लास वन, क्लास वन टू का एग्जाम देना होगा। एसडीएम बनना है डिप्टी कलेक्टर तो क्लास वन हो गया। टू में जाना है मामलतदार टीडीओ तो ये यहाँ आ जाएगा, या नगर पालिका चीफ ऑफिसर क्लास टू। तो ऐसे करके 10-11 पोस्ट के लिए जीपीएससी क्लास वन टू भी एग्जाम लेती है। इस एग्जाम को देने के लिए मिनिमम 21 और मैक्सिमम 32 एज होना चाहिए। जीपीएससी का एग्जाम देने के लिए एक आध पोस्ट के लिए तो 20 साल है, लेकिन यहां भी एवरेज 21 मिनिमम और 35 मैक्सिमम होना चाहिए। तो पहला तो यही तफावत हो गया कि 22 साल के उम्र में अगर हम जीपीएससी का ही तैयारी करने लगे तो 32 तक तो पहले UPSC है, उसके बाद भी 3 साल मिलेगा जीपीएससी में, तो हम पहले इसका तैयारी क्यों ना करें। और अगर सिलेबस एक है तब तो यही करना चाहिए। तो अब देखिए आगे, ओबीसी के लिए 35 एज है, एससी एसटी के लिए 37 एज है। यहां पर ओबीसी एससी एसटी सभी को 5 साल का रिलैक्सेशन है, तो वो 40 तक जो है ये एग्जाम दे सकता है। ये एज रिलैक्सेशन के कारण ये एज बता रहे हैं, वरना आर्टिकल 16 का ये वायलेशन हो जाएगा अगर हम लिख दें कि 35 साल एज है। नहीं, उनको 3 साल का उम्र में छूट दिया गया है, इस कारण से 35 साल है, ठीक है। यहां महिलाओं को ना तो वन थर्ड आरक्षण का लाभ है UPSC में, और ना ही उनको उम्र का छूट है। लेकिन GPSC में महिलाओं को एक तिहाई सीट जो है उनका कुल सीट का उनके वर्ग के हिसाब से आरक्षित होगा और उनको पाँच साल का एज रिलैक्सेशन अलग से है। यानी जनरल कैटेगरी की महिला 40 साल तक एग्जाम दे सकती है और वैसे ही ओबीसी एससी एसटी की महिला अपने वर्ग के आरक्षण के बाद पाँच साल का जो है वो लेकर के रिलैक्सेशन ये एग्जाम दे सकती है। अब आइए इसके बाद क्या कहते हैं, UPSC का एग्जाम यदि आप देना चाहते हैं तो इसमें आपको ट्रायल है कि कितनी बार आप एग्जाम दे सकते हैं। तो इसमें छह ट्रायल जनरल कैटेगरी के लड़कों के लिए है, यानी आप छह बार ही एग्जाम दे सकते हैं। 21, 22, 23, 24, 25, 26 अगर लगातार दे दिए तो अब 27 को आप एग्जाम नहीं दे सकते हैं क्योंकि आपके छह ट्रायल पूरे हो गए। इसलिए ट्रायल देने के पहले अपनी तैयारियों को बिल्कुल ध्यान में रखिएगा, वरना एक साल ऐसे भी बिगड़ने ही वाला है, अटेम्प्ट भी बिगड़ जाएगा, हम अगला साल अच्छे से दे सकते हैं। GPSC में कोई भी ट्रायल नहीं है, ठीक है। यहां पर तीन ट्रायल का छूट दिया गया है ओबीसी को, इसका मतलब ओबीसी नौ बार एग्जाम दे सकता है और एससी एसटी के लिए ट्रायल नहीं है तो वो 21 से सैंतीस साल तक ऑल ट्रायल एग्जाम दे सकता है। ये आपका एक जनरल इंफॉर्मेशन UPSC और GPSC के लिए। दोस्तों आपको लगा होगा कि केवल हम बैच का जाहिरात कर देंगे, नहीं, आपको कंप्लीट इंफॉर्मेशन देंगे क्योंकि 11 फरवरी को ही UPSC का नोटिफिकेशन आया है और 2022 के लिए जो लोग GPSC सोच रहे होंगे तो उनके लिए एक स्वर्णिम अवसर है कि आज से शुरू करिए, तभी जाकर के आप अगले साल सेलेक्ट हो पाइएगा। और आईएएस में भी भले 11 फरवरी को फॉर्म आ रहा है, लेकिन जो तैयारी शुरू नहीं किए हैं वो उनके लिए नहीं है दोस्तों। मैं बहुत क्लियर आदमी हूं इस मामले में। 22 को प्लान करके अगर अभी से पढ़िएगा, मेरे क्लास में यही होगा। हम लोग परीक्षा के साथ बैच नहीं चलाते हैं दोस्तों। आपको एक साल या दो साल का कोर्स देंगे। अंडर ग्रेजुएट लड़के हैं तो उनको दो साल का कोर्स देंगे, अभी बता रहे हैं पूरा। और अगर आप ग्रेजुएट हो गए हैं और 22 को फोकस करके पढ़ रहे हैं तो आपको एक साल का कोर्स देंगे। अब आइए दोस्तों अगला इंफॉर्मेशन, अगर आप टीवाई में रनिंग हैं तो भी ये एग्जाम दे सकते हैं। तो यहां भी अगर आप टीवाई में रनिंग हैं तो यहां भी आप ये एग्जाम दे सकते हैं। नए बैच का जाहिरात सबसे लास्ट में होगा, पहले सब कुछ जान लीजिए तो बैच के बारे में समझ में आएगा दोस्तों। लेकिन जब इसके फर्स्ट स्टेज का रिजल्ट आ जाए तब तक आपका टीवाई क्लियर हो जाना चाहिए, नहीं तो आपको आगे का एग्जाम देने नहीं मिलेगा। देने मिलेगा लेकिन कॉपी चेक नहीं होगा।
क्या होना चाहिए? तो टीवाई पास का सर्टिफिकेट, कोई परसेंटेज नहीं माँगता है कि आप जो है कितने परसेंटेज से पास किए हैं, टॉपर हैं कि आप जो है यूनिवर्सिटी में सेकंड क्लास से पास किए हैं, उससे कोई मतलब नहीं है, ओनली पास माँगता है। मिनिमम क्वालिफिकेशन इसका यही है। अब परीक्षा के पैटर्न की ओर आगे बढ़ें तो सिविल सेवा परीक्षा में ये एग्जाम दो स्टेज में होगा। फर्स्ट स्टेज को हम लोग कहते हैं प्रारंभिक परीक्षा, प्रीलिम्स एग्जाम, और दूसरे को हम लोग कहते हैं मुख्य परीक्षा। प्रारंभिक परीक्षा 400 मार्क का होगा और मुख्य परीक्षा 2025 मार्क का होगा। प्रारंभिक परीक्षा 400 मार्क का होगा और मुख्य परीक्षा 2025 मार्क का होगा। मुख्य परीक्षा के अंदर दो स्टेज है, लिखित परीक्षा रिटन एग्जाम और इंटरव्यू साक्षात्कार। लिखित परीक्षा 1750 मार्क का होगा और इंटरव्यू 275 मार्क का होगा। प्रीलिम्स पास करिएगा तब लिखित परीक्षा देने मिलेगा, ये क्वालिफाई करिएगा तो इंटरव्यू के लिए बुलाएगा, लेकिन फाइनल मेरिट इस दोनों को मिला करके बनेगा। अब जो समझाने जा रहे हैं, अब इतना बड़ा गैप तो नहीं होता है, लेकिन अगर मान लीजिए कि मेरिट 1000 मार्क लोएस्ट गया हो, कि इतने में आप बस में चढ़ के खड़े हो सकते हैं क्लास टू, कि हम जो है दिल्ली पुलिस में हैं या दिल्ली सिविल सर्विस में हैं, पौंडीचेरी में हैं, ठीक ना, तो मतलब कि आप UPSC सेलेक्टेड हैं भाई, कॉन्ग्रेचुलेसन। तो इतना अगर मान लीजिए लास्ट गया हो, अभी तो इससे भी कम जाता है, तो आप यदि मान लीजिए 900 मार्क रिटर्न में लाए हैं और 100 मार्क आपको 275 में इंटरव्यू में दिया तो भी आप सेलेक्ट हैं। अगर मान लीजिए कोई दूसरा लड़का 928 मार्क यहां ले आया है तो उसको यहां अगर 82 मार्क भी आएगा तो भी वो सेलेक्टेड है, क्योंकि उसका भी जोड़ इतना ही बनता है। ठीक है, तो यहां पर दोनों मिला करके तब मेरिट बनेगा दोस्तों। तो ये ध्यान रखिएगा कि यहां आपको सबसे इंपॉर्टेंट आपके लिए लिखित परीक्षा है। इसमें जितना अच्छा करिएगा उतना ज्यादा इंटरव्यू पर आपका जो है भार कम हो जाएगा। अब जीपीएससी क्लास वन टू में भी सेम पैटर्न है कि प्रारंभिक परीक्षा 400 मार्क का है, मुख्य परीक्षा 1000 मार्क का है। इसके अंदर दो भाग है, लेखित परीक्षा और साक्षात्कार। लेखित परीक्षा 900 मार्क का है, 100 मार्क का साक्षात्कार है। मेरिट दोनों को मिला करके बनेगा। जैसे 2017 में 461 या 456 कुछ ऐसे मेरिट था। मेरे एक स्टूडेंट को, हम कभी भी ऑनलाइन नाम बोल के नहीं ये करते हैं, मेरे एक स्टूडेंट को मेंस के रिटर्न एग्जाम में ही 441 था, तो उसको 22-24 नंबर भी दिया होता इंटरव्यू में तो सेलेक्टेड था, बाकी उसको 50 प्लस था इंटरव्यू में, उसका रैंक 56 आ गया था। तो ये चलते रहता है, या तो रिटर्न में अच्छा करिए तो इंटरव्यू में थोड़ा कम रह जाए तो चलेगा, बट रिटर्न बहुत खराब हो जाएगा तो मेरे ही एक विद्यार्थी को इस बार पीआई में सिक्स्थ हाईएस्ट इंटरव्यू में मार्क आया है 66 100 में, लेकिन उसका रिटर्न एग्जाम में मार्क कम है तो वेटिंग 4 में चला गया, लेकिन उसका सिलेक्शन नहीं हो पाया। वहीं आप अगर पीआई के टॉपर को देखिए तो उसको 2 नंबर की आवश्यकता है इंटरव्यू में, क्योंकि उसको रिटर्न में ही 401 के आसपास मार्क है। तो हमेशा मेरा प्रयास ये रहता है कि विद्यार्थी मेरा इस लेखित परीक्षा में बढ़िया करे और उसके लिए पहले उसके दिमाग में कंटेंट होना चाहिए, फिर राइटिंग करे। फर्स्ट डे से राइटिंग नहीं होता है दोस्तों। और यहाँ आज हम लोग जो आप नए लड़के हैं, इसी कारण से मेरिट गिर रहा है कि दिल्ली से लेकर के गुजरात तक मॉडर्न जो आज के नए शिक्षक हैं अर्वाचीन काल के, सारे के सारे लोग एक ही फंडे पे काम कर रहे हैं, how to right. चाहे बच्चे के पास बैकग्राउंड हो या नहीं उस विषय का, राइटिंग फॉर्मेट सिखाना है, राइटिंग फॉर्मेट सिखाना है। और इसी कारण से आप कंटेंट नहीं लिख पा रहे हैं, आपके पास कंटेंट की कमी होती है। तो चलिए आगे बढ़ें। ये आपके सामने एक क्या कहते हैं, हमने स्ट्रक्चर रखा। अब जरा प्रारंभिक परीक्षा को फोकस करते हुए हम लोग जो है अब आगे बढ़ें कि प्रारंभिक परीक्षा जो 400 मार्क का होगा, उस प्रारंभिक परीक्षा में दो पेपर होंगे। प्रारंभिक परीक्षा में दो पेपर होंगे, जीएस वन, ये UPSC की बात कर रहे हैं, 100 प्रश्न होगा, 2 मार्क का एक, 200 मार्क का, और दूसरा जीएस टू, जिसको हम कोचिंग क्लास वाले नाम दे दिए हैं सी सेट, 80 प्रश्न होगा, 2.5 मार्क का। गलती करने पर 1/3 माइनस हो जाएगा और ये सारे प्रश्न ऑब्जेक्टिव होंगे, हेतु लक्ष्य, 4 चॉइस वाला।
जीपीएससी के अंदर भी प्रारंभिक परीक्षा में दो ही विषय होंगे। पहला जीएस वन, दो सौ प्रश्न होंगे, एक मार्क का एक। दूसरा जीएस टू, दो सौ प्रश्न होंगे, एक मार्क का एक। गलती करने पर यहां भी वन थर्ड माइनस हो जाएगा। तो इस आधार पर हम एक परसेप्शन बना लिए हैं कि दोनों परीक्षा एक जैसा है। दोस्तों, एक एनालाइज एनालिसिस करना है। हम ऑफलाइन क्लास में बच्चा आता है तो उसको हम देते हैं, और नहीं तो मेरा जो ये बंधारण की किताब मेरी आई है उसमें हमने पूरा का पूरा शुरू में यही सब एनालिसिस किया है कि अगर दोनों का सिलेबस एक है तो गुजरात से आईएएस में प्रीलिम्स का रिजल्ट क्यों नहीं बढ़ रहा है। आप ये सोच के देखिए। अगर जीपीएससी में एकदम अपने अंदर झांकना है दोस्तों, मुझसे बड़ा गुजरात का समर्थक शायद कोई होगा। मैं अजमेर जाता हूं पढ़ाने तो वहां का लोकल क्लास वाला ये कहता है कि ये सर दिल्ली से आए हैं, हम कहते हैं नहीं मैं अहमदाबाद से आया हूं। गुजरात के कंपटीशन को कम मत समझना जी कि वहां कंपटीशन कम है। मैं रिप्रेजेंट करता हूं क्योंकि मैं जब 2003 में यहां आया था, मैं यहां 17 साल से क्लास ले रहा हूं और 20 साल का मेरा टीचिंग एक्सपीरियंस है दोस्तों। तो मैं बार-बार कहता हूं कि मैंने गुजरात को नहीं अपनाया, गुजरात ने मुझे अपनाया है। इसलिए मेरी नैतिक जिम्मेदारी बनती है कि मेरा सर्वस्व न्यौछावर गुजरात के प्रति होना चाहिए कर्म के मामले में। तो लेकिन आत्ममंथन तो करेंगे ना दोस्तों। एक बार सोचिएगा कि जीपीएससी के जैसा ही अगर आईएएस का सिलेबस है तो जीपीएससी में औसतन 4000 लड़के पास होते हैं। UPSC का एनुअल रिपोर्ट कहता है कि गुजरात से आईएएस की परीक्षा में प्रीलिम्स निकालने वाले सबके सब कोचिंग मिला करके ओनली 175 से लेकर के 200 के बीच लड़के होते हैं। अलग-अलग साल को गिनिएगा तो 200 के बीच लड़के होते हैं। तो अगर सिलेबस एक है तो 4200 में क्यों बदल जाता है? हो सकता है कि यहाँ एज ज़्यादा है तो अंतिम तीन साल वाला नहीं दे पाता होगा, उसको माइनस कर देते हैं। तो सब कुछ को माइनस करते हुए हजार रिजल्ट तो होना चाहिए, या 500 तो जरूर होना चाहिए ना। सब कुछ को अगर माइनस कर दीजिए, बहुत जितने फैक्टर आपके दिमाग में, हम 4000 से 500 पे आ गए तो कम से कम 500 लड़के तो प्रीलिम्स पास करना चाहिए।
तो इसका मतलब है कि दोनों का परीक्षा में कुछ न कुछ तफावत है। अब यहां से देखिए तफावत क्या है। सबसे पहला तफावत है कि यहां 120 मिनट में 100 प्रश्न सॉल्व करना है और 80 प्रश्न सॉल्व करना है। 120 और 120 मिनट, यहां 180 मिनट में 200 क्वेश्चन सॉल्व करना है। 180 मिनट में 200 क्वेश्चन सॉल्व करना है, यानी यहां समय ज्यादा है, क्वेश्चन कम है, और यहां क्वेश्चन ज्यादा है, समय कम है दोस्तों। तो यहां का क्वेश्चन वो वन टू थ्री फोर दिखेगा जरूर इसके जैसा है, लेकिन यहां का क्वेश्चन फैक्ट्स, फैक्ट्स बेस हो ज्यादा होगा, लेंदी बनाने के लिए यहां कंसेप्ट होगा कि लड़के सोच सकते हो। जैसे एक एग्जाम्पल, एकदम सिंपल एग्जाम्पल, कि यहां पर जो क्वेश्चन आएगा तो यहां पर फैक्ट्स आधारित क्वेश्चन होगा। ठीक है, होगा कि निम्न कथनों पे विचार करें, लेकिन पहला लाइन अगर यह होगा कि अकबर ने मनसबदारी व्यवस्था की शुरुआत की, यह सीधा फैक्ट्स है। दूसरा लाइन, मुगल काल में प्रधानमंत्री वकील को कहा जाता था या वकील प्रधानमंत्री कहलाता था। और तीसरा, अब हम जान के गलत कर दे रहे हैं कि एतमादुद्दौला का मकबरा शाहजहां ने बनवाया था, जहांगीर बनवाया है। अब कह दें कि उपरोक्त में से कौन से कथन सत्य हैं, एक दो, एक तीन, केवल तीन, एक दो तीन, तो आंसर होगा एक दो। बट तीनों ही लाइन में कोई कंसेप्ट नहीं है दोस्तों। अगर फैक्ट्स याद है तो आप टिक मारेंगे, और अगर आपको फैक्ट्स याद नहीं है तो टिक नहीं लगेगा। यहां का गेम ये है, केवल प्रश्न बड़े हैं, लेंदी हैं, आपको पढ़ने में टाइम लगता है। यहां क्या होगा, कंसेप्ट। जमींदारी और जागीरदारी प्रथा के संदर्भ में निम्न में से निम्न कथनों पर ध्यान दें। देखिए अब कंसेप्ट शुरू हुआ। जमींदारों को जो क्षेत्र दिया जाता था वह वंशानुगत होता था, जबकि जागीरदारों का क्षेत्र वंशानुगत नहीं होते थे। कंसेप्ट पढ़ना पड़ेगा। दूसरा, जमींदारी क्षेत्र में जमींदारों को सैनिक सेवा के अलावा और कोई, हम सब स्टेटमेंट गलत कर रहे हैं, और कोई भूमिका नहीं होती थी, जबकि जागीरदारी क्षेत्र में जागीरदार को सैनिक सेवा के साथ साथ प्रशासन में भी अपनी भूमिका निभानी पड़ती थी। अब कहेगा उपरोक्त कथनों में से सत्य कथन पहचाने। यही गैप है 4000 और 200 में।
तो अगर कोई लड़का यहाँ कंसेप्चुअल तैयारी कर रहा है तो वो यहाँ बिल्कुल आकर के जो है, जो आप देख रहे हैं कि GPSC हो, पीआई हो, अरे विश्वास से भी तो लोग पास करता है ना, तो GPSC हो, पीआई हो, तो सारे में पास करने वालों में से अगर आप सर्वे करिएगा तो 80% लड़का यही निकलेगा कि हम तो आईएएस का तैयारी करते थे। ठीक है, मेरा पीटी नहीं निकला, कोई कहेगा मेंस नहीं निकला, लेकिन हम तैयारी आईएएस का करते थे। क्यों? क्योंकि इस तैयारी से यहां पहुंचा जा सकता है। मैं आपको दो प्रश्न दिखाया और इस तैयारी से यहां पहुंचने में कठिनाई होगी। जैसे अभी और आगे बताते हैं कि देखिए कहां पे तफावत और है। अब आइए आगे बढ़ें, ये तो पहला डिफरेंस हो गया। दूसरा है क्या कि GPSC में मेरिट जीएस वन से बनेगा, जीएस टू में आपको केवल क्वालिफाई करना है, जीएस टू में आपको ओनली क्वालिफाई करना है। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ने के पहले एक बार आपको बता दें कि हम आए तो हैं अपने नए बैच के जाहिरात के लिए, लेकिन आपको उस नए बैच में हम किस प्रकार का कोर्स लॉन्च कर रहे हैं अगर आपको वो पता ही नहीं होगा, ये पहले बेसिक बात, तो आप कैसे डिसाइड करेंगे कि मैं क्या अलग आपको दे सकता हूं। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि दूसरे लोग खराब हैं, सब अपने हिसाब से अच्छा ही काम करता है, सब भूमि गोपाल की है, भगवान कृष्ण सबके ऊपर सर पे हाथ रख के बैठे हैं और सब अपने हिसाब से अच्छा ही काम कर रहा है। लेकिन आप जब जानेंगे तो पता चलेगा ना कि हम आपको फास्ट फूड नहीं दे सकते हैं, फास्ट फूड में ताकत नहीं होता है। हम आपको रोटी बना के खिलाएंगे, गेहूं की रोटी या बाजरे की होगी, जो खाएंगे तो आपको शक्ति मिलेगा। तो जाहिरात का तो ऐसा है कि 23 फरवरी से बैच शुरू हो रहा है, क्या ये बता देने के बाद हमें यहाँ आने की क्या आवश्यकता थी? ये तो हम ऐड में भी बोल जाते, कह देते कि ये मेरा अहमदाबाद का नंबर है six three double five three nine one nine two eight, संपर्क करिए। कह देते कि गांधीनगर का है nine four two six double eight zero five seven seven, संपर्क करिए। लेकिन आपके मन में फोन करने के पहले ये भरोसा होना चाहिए कि हम जिस आदमी से पढ़ने जा रहे हैं, ठीक है ना, तोमर सर से ज़्यादा रिजल्ट शायद कोई दिखाया होगा गुजरात को, लेकिन अब इस बुढ़ापे में 49 इयर्स मेरा एज हो गया, 20 साल का लंबा कैरियर है, अब इस एज में फोटो इसलिए नहीं दिखाना चाहते हैं कि ऐसा कोई कोचिंग है जिसके पास फोटो नहीं है, कोई बता दे और कोई बोल दे कि मेरे यहां से 10 लड़का नहीं पास किया है। तो आप जहां पढ़ने जा रहे हैं उसके टीचर की गुणवत्ता क्या है, मान लीजिए हम कहते हैं कि हम GPSC पास हैं, तो उससे आपको कैसे पास करा देंगे? चंद्रगुप्त मौर्य भी तो कहता था कि हम राजा हैं, लेकिन राजा चाणक्य ही बनाता था ना, चंद्रगुप्त मौर्य तो कोचिंग खोल के राजा नहीं बनाता था। तो इसलिए आप उस शिक्षक की गुणवत्ता को जानिए। पास करने वाला लड़का जैक ऑफ ऑल ट्रेड है, थोड़ा थोड़ा सब जानता था, मास्टर नोट है। और जो टीचर होता है विशुद्ध, वो अपने विषय का मास्टर होता है, आपको वहां तक ले जा सकता है वो। तो अब जरा हम लोग वापस आ जाएं, फिर से आपको जाहिरात एकदम आराम से करेंगे। तो दूसरा तफावत क्या है कि इसमें आपको क्वालिफाई करना है जी एस टू में, I S में सिक्सटी थर्टी थ्री परसेंट मार्क लाना है, यानी 66.66 यानी 67 मार्क आपको सी सेट में लाना है मिनिमम। अगर नहीं आया तो आपकी कॉपी चेक नहीं होगी, ठीक है। और आ गया तो उसके बाद कितना भी आ जाए उसका कोई मतलब नहीं बनता है, क्योंकि वो मार्क्स आपके इसमें ऐड नहीं होगा। वो बहुत विवाद हुआ 2011-12 में, वो सब के पीछे आप जानते हैं तोमर सर पढ़ाई के अलावा कोई गप नहीं करते हैं। आप हमसे पूछिए कि जीपीएससी इन्फॉर्म क्या रे बाहर पर से, हम कहते हैं, कहेंगे तुरंत कि हम थोड़े चेयरमैन हैं बता पाएंगे भाई, मेरा काम पढ़ाना है, फार्म थोड़े खोजना है कि कब निकलेगा। आप पहले पढ़िएगा तो उन फार्म भरिएगा कि फार्म निकलने के बाद पढ़िएगा। तो हम कभी ऐसे चीज़ों में अपने पूरे 20 साल के करियर में नहीं पढ़े हैं दोस्तों। मैंने जो आपको डेटा भी दिया कि जी I S में इतने लड़के का प्रीलिम्स निकलता है, तो वो UPSC के एनुअल रिपोर्ट के आधार पर दिया। जो वहां एनुअल रिपोर्ट जो पब्लिश होगा तोमर सर उसके अलावा कोई गप नहीं करेंगे आपके साथ। चलिए अब आगे देखें तो पहला क्या देख रहे हैं कि यहां पर मेरिट तो 200 मार्क पे ही बनना है और यहां पर सी सेट में केवल पास करना है। UPSC के बाद GPSC में जब आएंगे तो यहां मेरिट 400 मार्क में बनना है, यानी यहां दोनों पेपर इंपॉर्टेंट है। आईएएस में एक पेपर में क्वालिफाइंग के लायक मार्क आना चाहिए और दूसरा पेपर मेन इंपॉर्टेंट है, एक पेपर पे ही मेरिट बनता है। अंतर समझ में आ गया? ये दो मार्क का होने के कारण अगर आपका एक प्रश्न गलत होता है तो आप 0.67 मार्क पीछे हो जाते हैं सामने वालों से। अगर उसका एक सही हो गया तो वो दो मार्क आगे है और आप उससे 2.67 मार्क पीछे हैं, क्योंकि वो दो तो गया ही, उसके अलावा 0.67। लेकिन यहां यदि एक गलत होता है तो ये एक मार्क का क्वेश्चन है, आप यहां 1.33 मार्क ही पीछे हैं उससे। तो यहां अगर आप किसी से तीन क्वेश्चन पीछे छूट गए तो जय श्री राम हो गया। यहां तीन क्वेश्चन पीछे छूटने पर भी क्लोज प्रतिस्पर्धा है, एक बात। दूसरा, यहां जो करना है एक पेपर में ही करना है, हो सकता है कि किसी लड़के का इकोनॉमिक्स बढ़िया है, हिस्ट्री नहीं बढ़िया है, और कहीं वो पढ़ के गया और उस साल थोड़ा सा हिस्ट्री का पोर्शन बढ़ा दिया, बेचारा लुढ़क जाएगा। यहाँ आपके पास क्या है, दो पेपर है, एक में इकोनॉमिक्स है तो एक में हिस्ट्री है। जिस लड़के का हिस्ट्री अच्छा है वो उससे भी पीटी निकाल सकता है, जिसका इकोनॉमिक्स अच्छा है वो उससे भी पीटी निकाल सकता है। एक पेपर में बंधारण है तो दूसरे पेपर में भूगोल है, जो दोनों में से अच्छा कर ले तो किसी एक में से दूसरे को बैकअप दे सकता है। एक में मैथ रीजनिंग है तो एक में करंट अफेयर्स है, दोनों में से किसी को। यहां सब कुछ एक ही में है। अगर सात का सात का मास्टर होना तो मुश्किल है। आप जिस चार के मास्टर हैं अगर उसका जरा सा प्रपोर्शन गिर गया तो आप उस साल धड़ाम गिर जाएंगे, भले आप तीन बार से पीटी निकाल रहे हैं। यहां आप स्टैटिक रूप से पीटी पास कर सकते हैं प्रीलिम्स। तो ये दोनों के बीच का तफावत है। अब आइए हम लोग आगे बढ़ें। यहां 400 में मेरिट जाता है। अब मेरिट का हिसाब किताब क्या है, तो पिछले दो साल से यहां 200 मार्क पर बनेगा मेरिट। पिछले दो साल से 98 के आसपास जनरल कैटेगरी का मेरिट घूमता है। और पिछली बार जो ईडब्ल्यूएस कोटा मिला था तो ईडब्ल्यूएस में तो 90 मेरिट गया था, 200 में से 90 और 200 में से अंठानवे, यानी लगभग 50 परसेंट। यानी कि यहां अगर आप 110 प्रश्न प्लस माइनस करके सही कर जाते हैं यानी 55, तो अभी आपके चांस हैं पूरे पूरे की जो अभी चल रहा है पिछले दो तीन सालों से कि आपका प्रीलिम्स निकल जाएगा, यानी आपका 110 मार्क होता है। यहां पर 2017 में 400 में मेरिट गया था 113, यहां 200 में गया था। यहां के 2016 में तो 200 में 116 मेरिट चला गया था एक साल बढ़ के। लेकिन अभी फिलहाल मेरिट बहुत नियंत्रण में है क्योंकि चार यूनिवर्सिटी अपने उफान पे है। और वो यूनिवर्सिटी, मैं एकदम बोल रहा हूं खुलेआम, जब तक उफान पे रहेगा तब तक मेरिट नीचे रहेगा। व्हाट्सएप विश्वविद्यालय, टेलीग्राम विश्वविद्यालय, यूट्यूब विश्वविद्यालय, ये सब जो है ना, ये जब तक उफान पे रहेगा, आप फेसबुक विश्वविद्यालय, तब तक मेरिट नीचे ही रहेगा, क्योंकि आपको बुक पढ़ने का हैबिट छूट गया। बुरा नहीं मानिएगा, पीडीएफ पढ़ने का आपको हैबिट लग गया है। अब पीडीएफ पीडीएफ ही है। तो ये जो है, क्योंकि अच्छे बुक का पीडीएफ नहीं मिलता है, आपको टेक्स्ट बुक पढ़ने का आदत नहीं रह गया है, आप हर चीज में गाइड खोज रहे हैं, इस कारण से आपका, और शॉर्टकट खोज रहे हैं, आप क्या सोच रहे हैं, और ज्यादातर लोग फ्री में खोज रहे हैं।
कि कई लोग कहेंगे यूट्यूब पर अच्छे अच्छे लेक्चर हैं, ठीक है, मेरा आपको सिंधु घाटी पसंद आया, दूसरे का वैदिक आया, तीसरे का महाजनपद आया, आप सबको जोड़ दिए, लेकिन क्या हम आठों लोगों के बताने का वे एक होगा? आपके दिमाग में विचार के तरंग टकराने लगेंगे। सबका अपना अपना बेस्ट है, लेकिन जब आप ऑफलाइन में पढ़ते हैं तो एक विषय एक ही टीचर आपको पढ़ाता है। इस कारण से भी क्या कहते हैं, आज जो है ये फ्रूटफुल नहीं हो पा रहा है। और यूट्यूब पर हम भी तो पढ़ाते हैं, कंटेंट से ज़्यादा वो जेठा भाई पर ज़्यादा जोड़ दिया जाता है, ऐसे ऐसे करके फोटो कैसा ऐसा बनाएगा देखिएगा कि जो इररिलेवेंट है उससे प्रश्न नहीं आता है, लेकिन आपको इंटरेस्टिंग लगे क्योंकि उनका। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। तो 98, यहाँ 2017 में 113 था, 120 बढ़कर हुआ था, पॉइंट में हो वो देख लीजिएगा, 120 हुआ बढ़कर के 2018 में। मेरिट नहीं बढ़ा है दोस्तों, मैं बिल्कुल तटस्थ एनालिसिस करता हूं। 1800 लड़के प्रीलिम्स में पास किए थे यहां, और यहां 1674 पास किए थे, 200 लड़कों का रिजल्ट कम आया सीट कम होने के कारण, मेरिट इसलिए बढ़ा था। और 2019 में मेरिट 139 गया था, क्यों? तो यहाँ जो है रिजल्ट 900 या 800 के आसपास ही जनरल कैटेगरी के लड़के का रिजल्ट आया था, 1800 से घट के 900 हो गया, इसलिए मेरिट 113 से बढ़ के एक गया। और जैसे जैसे परीक्षा हो रहा है कुछ बच्चे पढ़ाई भी कर रहे हैं, दोनों ही बात है। तो अभी भी GPSC 400 में 139 का मतलब है कि 35% के आसपास घूम रहा है, और आईएएस अभी भी लोएस्ट आ रहा है तो 48% आ रहा है। एक तो दोनों के प्रश्न के लेवल में बहुत फर्क है, ये कंसेप्चुअल है, ये फैक्चुअल है, और ऊपर से दोनों के मेरिट में 35% लोएस्ट और 48% लोएस्ट। यही गैप के कारण हम 500 लोग नहीं पास कर पा रहे। अगर GPSC में 200 मेरिट जाने लगे जब, तो देख लीजिएगा कि उस दिन अपने गुजरात का स्वर्णिम काल होगा और हम 500 से ज़्यादा घुस जाएंगे जीपीएस आईएएस में, और तब हम डबल डिजिट में फाइनल रिजल्ट भी लाएंगे। अभी अपने गुजरात से जो 15 लोग दिखा दिए जाते हैं उनमें से 6-7 कौन होते हैं? सिंह, शर्मा, मिश्रा, ठीक है ना। कल को मेरी बेटी बड़ी हो जाए, तोमर लगा करके गुजरात से पास कर जाए तो वो गुजराती तो नहीं है ना। प्योर गुजराती लड़के जो पास हो रहे हैं वो 10 के अंदर हैं। तो क्या कहते हैं, तब हम लोग जो प्योर गुजराती बच्चे होंगे वो 50 होंगे। और वही दिन देखने के लिए तोमर सर एकदम बैठे हैं कि एकदम होगा एक दिन, बच्चों को समझ में आएगा, क्योंकि भरमाया किसी को 5 साल जा सकता है, 7 साल जा सकता है, और हम इसीलिए अपने रास्ते को आज तक नहीं बदले हैं। चाहे मेरे से मेरा लड़का नाराज होके चला जाए, उसको लगे कि नहीं वहाँ टेलीग्राम पे अच्छा चल रहा है, तोमर सर क्यों नहीं लिखते हैं, नहीं लिख सकते हैं, क्लास में ही कराएंगे जो कराना है, और समय ही लगेगा, दो साल लगना ही लगना है, चाहे आपको अच्छा लगे या बुरा लगे। हमारे यहाँ फास्ट फूड नहीं है दोस्तों। तो अब जरा आगे बढ़ें तो देखिए इस गैप के कारण दोनों में ये रिजल्ट में प्रॉब्लम आ रहा है। अब हम लोग आगे बढ़ें, कितने तफावत आप देख लिए कि UPSC और GPSC के अंदर ये मतलब कि अंतर है, प्रॉब्लम है नहीं कहना है, क्योंकि हर जो है GPSC हो या UPSC, वहां सिलेबस उनको किस प्रकार का अधिकारी चाहिए उसको ध्यान में रख करके बनाया जाता है। अब देखें सब्जेक्ट कौन-कौन से कहां हैं। तो UPSC में जो सिविल सेवा परीक्षा है, UPSC के अंदर जो सिविल सेवा परीक्षा है दोस्तों, इसमें पहला पेपर जो जीएस वन का है, मेरिट 98 जा रहा है, हम 110 की बात कर रहे हैं कि आप 55 लाने का प्रयास करिए, तो एक एवरेज किस पोर्शन से कितने क्वेश्चन आ रहे हैं वो देखिएगा। एवरेज किसी साल किसी से ज्यादा किसी से कम होगा। पहला है भारत का इतिहास जीएस वन में, इसके अंदर प्राचीन, इस साल तो प्राचीन से भी जम के क्वेश्चन आया है, प्राचीन, मध्यकालीन और आधुनिक भारत और भारत का सांस्कृतिक वारसो, चारों मिला करके ये एक है भारत का इतिहास। इसके अलावा सिलेबस में कुछ नहीं लिखा है, यानी सब कुछ पढ़ना है। एक एवरेज सत्रह प्रश्न जो है लगभग पूछे जाते हैं, निकाल के देख लीजिएगा, चौंतीस मार्क का, यानी अट्ठानवे का चौंतीस तो वन थर्ड हो जाता है दोस्तों, जरा सोच के देखिएगा। दूसरा जो है पोर्शन है यहां भारत का संविधान। अगर आप भारत के संविधान को देखिएगा तो इससे लगभग 18 क्वेश्चन एवरेज आता है, यानी 36 मार्क का भारत का संविधान पूछ रहा है। उसमें और भी टॉपिक हैं, माना राज व्यवस्था मानिएगा। तीसरा भारतीय अर्थव्यवस्था, दोस्तों 21 तो एवरेज है इसका, उससे ऊपर ही हमेशा रहता है, यानी 42। आप जरा देख लीजिए कि 70 और 40, 110 और 112, ये तीन विषय मिलाकर के बनता है। अब इसके बाद किसी एक को भी बढ़िया कर लिया जाए तो लुढ़कते पुढ़कते भी हम 55 पे पहुंच सकते हैं। पहली बार में सातों टॉपिक पढ़ेंगे दोस्तों, लेकिन जब दूसरी बार हम पढ़ रहे हैं, परीक्षा के समय पढ़ रहे हैं, तो ये तीन को एकदम फोकस करके पढ़ेंगे और साथ में करंट पढ़ेंगे। आप भारतीय अर्थव्यवस्था में मेरे इस बुक में लिखा हुआ है, देख लीजिएगा। ट्रेडिशनल और करंट का रेशियो देखिएगा तो हमेशा ट्रेडिशनल ही ज्यादा होता है दोस्तों। अगर 21 प्रश्न है तो 12 से 13 प्रश्न ट्रेडिशनल भी होता है और 10 प्रश्न करंट भी होता है। हम 10 प्रश्न के पीछे, हम करंट के विरोधी नहीं हैं दोस्तों, मेरा मानना है कि करंट पढ़ना चाहिए और मैं करंट पर जब क्लास लेता हूं तो और खतरनाक होता है वो, लेकिन 13 को लड़का भूल जाता है और 10 के पीछे जी जान लगा देता है, जिस चक्कर में वो 10 तो करंट ही है, झटका ही मारना है, उसमें 5 हो जाता है और ये 13 जिसको वो आराम से पकड़ सकता था, ट्रेडिशनल था, वो भी उसके हाथ से निकल जाता है। दोनों को पकड़ेंगे। परंपरागत पाठ रबर का दस्ताना है और तब जाके बिजली छुएंगे, करंट कुछ नहीं होगा। हम दस्ताना निकाल के बिजली छूने जाते हैं, औंधे मुंह गिर जाते हैं। अब आइए चौथा पार्ट, पर्यावरण पढ़ना है। औसतन 10 से 11 प्रश्न पर्यावरण से आता है। भूगोल पढ़ना है, औसतन 10 से 12 प्रश्न भूगोल से आता है। इसमें भौतिक, विश्व और भारत तीनों है, लेकिन इसमें डोमिनेंसी भारत के भूगोल का होता है। छठा, सामान्य विज्ञान पढ़ना है। सामान्य विज्ञान से भी 15 के आसपास एवरेज प्रश्न होता है। जैसे इसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और साइंस एंड टेक्नोलॉजी जो है अपना GPSC में भी, उससे क्वेश्चन ज़्यादा होता है, बाकी फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी से भी होता है। और सातवां टॉपिक है करंट। देखिएगा संख्या बढ़ जाएगा जोड़ के हिसाब से, 18 और 17 हम ही पहले ही जोड़ देते हैं, क्या आप मत करिए कमेंट। 35, 20, 55, 1 56, 10, 66, 1 67, 10, 77, 10, 87, 5, 92 पहले हो गया और हम लिख रहे हैं कि 25 क्वेश्चन इसके बाद करंट से आता है, तो 92 25 तो 100 पार कर गया। नहीं, कुछ यहाँ करंट, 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 इसको भी यहाँ समाहित करके अलग से दे दिए, वरना ऐसे अगर इन सबों में करंट समाहित कर दीजिए तो इसके बाद जो बच गया खेल कूद, व्यक्तित्व, ये सब जो है तो वो फिर आठ ही होता है। लेकिन इनमें से करंट को छांट करके 25। अब जरा बताइए आप, मैक्सिमम 25, आप इस 25 के लिए हर महीने 400 पन्ने का मैगजीन पढ़ते हैं, 12 महीने का मतलब बारह चौक अड़तालीस सौ, तो फिर ये 17 प्रश्न के लिए 3000 पन्ने का क्यों नहीं नोट्स पढ़ते हैं आप? अगर एक एक नियम लगा लीजिए कि अगर 25 पन्ने के लिए 4800 पन्ना, आप बल्कि उसके अलावा भी बहुत कुछ करते हैं करंट के लिए, तो इसके लिए कम से कम हजार बारह सौ पन्ने का तो मटेरियल पढ़ना पड़ेगा ना। आप यही छोड़ दिए हैं जिससे मेरिट गिर रहा है दोस्तों।
इसके, इस पर जो ध्यान दे रहे हैं इतना यहां भी देना होगा। 21 क्वेश्चन इकोनॉमिक्स से है, 25 क्वेश्चन करंट से है, तो फिर हम लाल एंड लाल की किताब क्यों नहीं पढ़ें भाई, या मिश्रापुरी क्यों नहीं पढ़े? ये तो बराबर का दे रहा है, उसमें ज्यादा से ज्यादा 1000 पन्ना है, ये तो 4800 पन्ना पढ़ने के बाद 25 क्वेश्चन पकड़ा रहा है। तो आप हमेशा ध्यान रखिए, बैलेंस करके जाइए, करंट को भी बैलेंस करेंगे, ट्रेडिशनल को भी बैलेंस करेंगे। अब आइए GPSC के अंदर जीएस वन और जीएस टू जो 200-200 मार्क का है। अब यहां तो अपना ध्यान क्या होना चाहिए, आज भी 160 प्लस, अगर कोई बहुत बड़ा बाबा जोड़ू नहीं आया तो कंफर्म है, ठीक ना। अब सीट 50 आ जाए तो नहीं कहा जा सकता है, 200 से ऊपर सीट अभी तक जब भी रहेगा 160 प्लस कंफर्म है, कुछ नहीं सोचना है। उसका रीजन है दोस्तों कि अभी-अभी हम लोग पुराने पैटर्न से 2014 से बाहर निकले हैं, 17 में नया पैटर्न आया है, 21 4 साल क्या उम्र होता है बच्चों को संभलने में, और बच्चों से ज़्यादा हम लोगों को, मैंने UPSC का तैयारी गुजरात में 2003 से छाती ठोक के कराता था, तो मुझे मालूम है। आइए क्लास 3 वाले लोग जो आज रातों रात GPSC के एक्सपर्ट बन गए हैं, तो 4 साल में बेचारे के पास कितना बुद्धि आएगा। तो सब कुछ फैक्टर है, इसलिए मेरिट नीचे है। तो देखिए जरा, यहां तो 160 प्लस मैक्सिमम है। यहां पर पहला पार्ट है इतिहास। इतिहास इसलिए लिखे कि इसमें भारत और गुजरात दोनों के इतिहास से प्रश्न पूछे जाते हैं। आप देख लीजिएगा 56 क्वेश्चन यानी 50 प्लस एवरेज तो क्वेश्चन होता ही है। से अगर 56 पूछा तो 50 भारत होता है और 6 क्वेश्चन गुजरात होता है। इसका मतलब हमको सबसे ज्यादा ध्यान भारत के इतिहास पर देना है, गुजरात का इतिहास छोड़ना नहीं है। यहां दूसरा पार्ट है अलग से सांस्कृतिक वारसों। सांस्कृतिक वारसों से लगभग 44 प्रश्न पूछा जाता है एवरेज, लेकिन यहां कहानी उल्टा है। गुजरात के सांस्कृतिक वारसों से 34 है और भारत से 10 है। इसका मतलब हमको इतिहास में भारत का पढ़ना है और सांस्कृतिक वारसों में जो है वो गुजरात का पढ़ना है। तीसरा पार्ट है बंधारण, संविधान। 50 प्रश्न अकेले ये राज व्यवस्था कहिएगा उससे आता है। और चौथा पार्ट है मैथ और रीजनिंग, 50 क्वेश्चन यहां से आता है। अब जरा देखिए तो अगर आप इतिहास खूब अच्छे से पढ़ लिए, संविधान खूब अच्छे से पढ़ लिए और संस्कृति खूब अच्छे से पढ़ लिए, आर्ट्स के लड़कों की बात कर रहे हैं, तो अभी पेपर 2 बाकी और 134 क्वेश्चन आपके पॉकेट में आ गए।
अस्सी तो परफॉर्म, पहले परफॉर्म करना सीखिए, अस्सी तो करके देखिए, अस्सी अस्सी एक सौ साठ हो जाता है। और साइंस बैकग्राउंड के लड़के तो मैथ रीजनिंग तो उनको वरदान में मिल रहा है, आप उसको कर सकते हैं उसके साथ। आप प्रैक्टिस करिए कि हम जल्दी बना सकें। अरे पचास में से पैंतीस तो बनाइए, अरे रीजनिंग के जो बारह तेरह क्वेश्चन है वो तो सब बना डालिए। तो क्या देख रहे हैं कि इस तरीके से मेरे क्लास का लड़का जो पिछले 2017 से लेके 2020 तक में एक नहीं कम से कम 25-30 लड़का जो 200 प्लस जा रहा है इस प्रीलिम्स में, एकदम सीना ठोक के रजनीश तोमर कहता है 200 प्लस जा रहा है प्रीलिम्स में, वो हमेशा पेपर वन में 100 प्लस करके आता है। प्लस माइनस करने के बाद उसको मार्क्स जब आता है तो 110 होता है, एक सौ एक आध तो 118 होता है। तो इसलिए पेपर वन में आप थ्री प्लस वन कोई भी इसमें से पकड़ लीजिए। अब आइए पेपर टू, इकोनॉमिक्स से 56 क्वेश्चन आया है, जिसमें से 50 भारत है, 6 गुजरात है। यानी आपको इकोनॉमिक्स ट्रेडिशनली यहां बहुत अच्छे से पढ़ना पड़ेगा भारत का, क्योंकि 50 क्वेश्चन पूछ रहा है। दूसरा ज्योग्राफी, ज्योग्राफी से यहां लगभग वही जैसे यहां पर है प्रोपोर्शन कि आपको मान के चलिए चौवन क्वेश्चन के आसपास है, इसमें फिजिकल, वर्ल्ड, इंडिया और गुजरात है। लेकिन गुजरात से 6 से 7 क्वेश्चन है, बाकी टोटल भौतिक भूगोल और भारत के भूगोल से होता है। तीसरा पार्ट है विज्ञान और टेक्नोलॉजी, ये 40 होता है और करंट अफेयर्स जो है वो फिर 50 के आसपास है। इकोनॉमिक्स का भी करंट इकोनॉमिक्स में होगा तो मिला दीजिएगा तो 60 क्वेश्चन हो जाएगा करंट। यहाँ पे 50 में से 20 आ जाए करंट, यहाँ पे इंडिया वाले में से 10 आ जाए करंट 30, इसमें 20 करंट आ जाए 50, यानी 100 क्वेश्चन करंट का मैक्सिमम जो है GPSC में आएगा पेपर टू में। और पेपर वन में तो बहुत कम स्कोप बनता है, बंधारण छोड़ दीजिए जिसमें आईआर वगैरह है, तो इतिहास में कौन सा करंट आ जाएगा, मैथ रीजनिंग में कौन सा करंट आ जाएगा। 400 मार्क में 25% करंट का वेटेज है और 400 मार्क में 15% जो है इतिहास का भी वेटेज है। 25% के, और अगर इतिहास कल्चर मिला दीजिए तो 25% इसका भी वेटेज है। अगर उस 25% के लिए आप 4000 पन्ने का मटेरियल माने मैगजीन एक साल में पढ़ते हैं तो इस 25% के लिए 2000 पन्ने का भी नोट्स क्यों नहीं पढ़ते हैं? इसका मतलब पन्ना इंपॉर्टेंट नहीं है। ये रहा दोस्तों आपका GPSC और आईएएस का प्रीलिम्स का तफावत, देख लिए। अब और तफावत सुनिएगा। भारत का इतिहास में यहाँ सब कुछ पढ़ना है, सिंधु घाटी से लेकर के 1947 तक।
बल्कि चले बने तो आज़ादी के बाद भी भारत, मेंस के सिलेबस को ध्यान में रखते हुए। यहाँ के इतिहास में कहा गया है कि सिंधु घाटी पढ़ना है, फिर वैदिक सभ्यता पढ़ना है, फिर बौद्ध जैन पढ़ना है, सोलह महाजनपद नहीं पढ़ना है, मगध का उत्कर्ष नहीं पढ़ना है, प्रथम विदेशी आक्रमण पढ़ना है, मौर्य काल पढ़ना है, मौर्योत्तर नहीं पढ़ना है, उसमें केवल कनिष्का पढ़ना है, यहाँ सब पढ़ना है। गुप्त काल पढ़ना है, लेकिन उसके बाद हमको हर्षवर्धन केवल पढ़ना है, यहाँ पालवंश भी पढ़ना है, कश्मीर भी पढ़ना है, यहाँ पे राजपूत काल भी पढ़ना है, वहाँ नहीं दिया है सिलेबस में। इसलिए जो बच्चा मेरे यहाँ, आप समझे, हम जब बैच बताएंगे तो समझ में आएगा, आईएएस और जीपीएससी में अंतर यही है कि जो लड़का आईएएस के में एडमिशन लेता है विश्वास में, तो उसको हम सब क्लास देते हैं, लेकिन जो जीपीएससी में एडमिशन लेगा तो मेरे यहाँ गुणवत्ता से समझौता नहीं है, सिंधु घाटी दोनों को एक साथ बिठा के पढ़ाएंगे, लेकिन जिस दिन हम सोलह महाजनपद पढ़ाएंगे उस दिन जीपीएससी वाले को नहीं बुलाएंगे, उनका नहीं है सिलेबस। जिस दिन हम मिनांडर पढ़ा रहे होंगे, जिस दिन हम शुंग वंश पढ़ा रहे होंगे, जिस दिन हम क्या कहते हैं राजपूत काल पढ़ाएंगे, उस दिन हम जीपीएससी वाले को नहीं बुलाएंगे। बाकी जो सिलेबस कॉमन है उसमें मेरे यहाँ कोई भेद नहीं होता है, आईएएस का ही चीज़ पढ़ाते हैं, जीपीएससी देखते भी नहीं है उसमें कि नहीं इसका लेवल नीचे है तो हम नीचे पढ़ाएं। इसलिए हमारे यहाँ दोनों की तैयारी में एक साल ही समय लगता है दोस्तों। अब समझिएगा, और आईएएस का एडमिशन लिए हैं तो उसको गुजरात बिल्कुल पढ़ा देंगे क्योंकि उनका फीस ज़्यादा है, जाहिर है जीपीएससी से आईएएस का फीस ज़्यादा होगा, वो जीपीएससी में बैठ सकता है, लेकिन जीपीएससी वाले को हम लोग जिस दिन आईएएस का स्पेशल क्लास चलता है उसमें नहीं बिठाते हैं। चलिए अब आगे बढ़ें। ये तो यहाँ तक हुआ, लेकिन सिविल सर्विसेज में अभी एक बच गया सी सैट, जिसमें पास करना है। कोई बात नहीं है, मैथ और रीजनिंग अगर आपका अच्छा हो तो इस बार तो 45 क्वेश्चन पूछ दिया था, वरना 35 तो रहता ही है, 2.5 मार्क का एक है, इतने में आपका जो है क्वालिफाई हो जाएगा। और नहीं तो लगभग 25 से 30 क्वेश्चन कॉम्प्रिहेंशन होता है, तो फिर कॉम्प्रिहेंशन पढ़ के आंसर कर लीजिए, क्वालिफाई आप दोनों मेथड से कर सकते हैं। अब जरा हम लोग आ जाएं जीपीएससी में और आईएएस के मेंस में क्या फर्क है, जरा इसको देखें हम लोग। अब तक तो हम लोग प्री में फर्क देखे थे, अब जरा हम लोग देखें मेंस के अंदर क्या अंतर है, ताकि आपको पता चले। ये बैच अनाउंस करने के पहले मेरे दिमाग में यही था कि पहले बच्चों को पता चले कि क्या फर्क है, हमको किसकी तैयारी करनी चाहिए। तो अब जरा हम लोग मेंस की ओर देखें।
थोड़ा सा दोस्तों आपको डाइवर्ट कर देते हैं, आपको लगेगा कि क्या चल रहा है। देखिए अभी बता रहे हैं कि बैच का अनाउंसमेंट, तो बैच का अनाउंसमेंट तो बहुत आसान है कि हम ऐसे अभी पलटें और कह दें कि 23 फरवरी 2021 को सवारे 8 से 10 बजे गांधीनगर में जो है नया बैच आ रहा है, जिसके लिए अगर कांटेक्ट करना हो तो nine four two six double eight zero five double seven पे आप संपर्क करिएगा। 307 बी ब्लॉक अट्रिया business hub Sargasan cross road पे गांधीनगर में है। और उसी तारीख को यदि आप अहमदाबाद में पढ़ना चाहते हैं तो शाम को साढ़े पाँच से साढ़े सात का क्लास है। 410 RBS complex old Nataraj cinema Ashram road Ahmedabad में है। संपर्क करना है तो six three double five three nine one nine two eight पर करिए या nine four two double eight zero four one two eight पर करिए। फिर लौट के आएंगे, अभी सब बत-, सब डिटेल्स पढ़ा बताएंगे दोस्तों। और अगर भावनगर के विद्यार्थी हैं तो भावनगर में विश्वास एजुकेशन और भारत एकेडमी के संयुक्त उपक्रम से ये शुरू हो रहा है नई बैच। अभी ऐसे तो मंडे से लेकर के कल से, आज मैं संडे को ये शूटिंग कर रहा हूं, भले मंडे को 10 बजे ये आपको वीडियो मिलेगा, कल से लेकर के फ्राइडे तक आपका फ्री लेक्चर है, डेमो। यहां भी डेमो बाकी है, अहमदाबाद में हो गया। और यहां नई बैच 27 फरवरी से शुरू होगी। भावनगर में बैच का समय एकदम शाम को 7 से 9 रखें, सब कुछ करके आइए तब पढ़िए। पहला माल Shivshakti lucky avenue complex, Leela circle, Siddhsar road, Bhavnagar, nine seven one four two seven two three six five या nine four two double eight zero four one two seven पे आप संपर्क करिए। अभी इस पर और अच्छे से समझाएंगे, बताएंगे बैच में आप किस तरह से इनरोल होंगे, एक साल के कोर्स में क्या होगा, 2 साल के कोर्स में क्या, तो बताने में मजा आता है दोस्तों। लेकिन पहले उसके पहले आपके पास इंफॉर्मेशन हो कि हम क्या करें। अब दोस्तों आप देखिए मेन की बात करिए तो पहला पेपर UPSC में सिविल सेवा परीक्षा के मेंस में एक इंडियन लैंग्वेज लेना पड़ता है। हिंदी, मराठी, गुजराती, तमिल, तेलुगु, उड़िया, बंगाली, जो लेना है लीजिए। संविधान के 8वीं अनुसूची में जितनी भाषाएं हैं, तो मैं यहां एक गुजराती लिखता हूं और एक हिंदी लिखता हूं, क्योंकि मेरा बेस यही है। वैसे मराठी लड़के भी मेरे पास दिल्ली में काफ़ी पढ़ के गए हैं, लिख सकते हैं कोई भी इंडियन लैंग्वेज। ये 300 मार्क का होगा। मैं दिल्ली में भी 13 साल क्लास लिया हूं दोस्तों, 2000 से लेके 2013 तक, और अच्छे अच्छे छक्का छुड़ा दिए थे। लेकिन गुजरात आने के बाद पता नहीं।
या तो मुझे लगता है कि मेरा पिछला जन्म यहाँ हुआ था। गुजरात की मिट्टी से हमें इतना लगाव हो गया कि मैंने अपना सब कुछ यहीं सर्वस्व न्यौछावर कर दिया दोस्तों। वरना आज अगर हम दिल्ली में होते और जिसमें थे, पुराने लड़कों से पूछिएगा, तो मेरी लोकप्रियता भी जो अभी चंद पाँच सात बड़े नाम हैं, वही नाम मेरा भी पाली लैंग्वेज में आता था। हमको जीएस में कन्वर्ट ही होना था जैसे बाकी लोग हुए, लेकिन हमने नाम को छोड़ दिया, सेंट्रल नाम। मुझे राष्ट्रकूट बनना पसंद हुआ गुजरात को ध्यान में रख करके, लेकिन मैं सोचा हर्षवर्धन बन के क्या करूँगा। तो इसलिए कई बार मुझे पिन करते हैं लोग कि तोमर सर अगर 2000 से आप जो है शुरुआत किए होते। मैं आपको बताता हूं दोस्तों, 2012 की बात है, मैं ईगो पर ले लिया था उस साल कि देखते हैं जीएस का बैच कैसे नहीं चलता है। अकेले दम पर फर्स्ट बैच, किसी से पूछिएगा, फर्स्ट बैच अगर दिल्ली में 90 और 80 का हो जाए तो वो टीचर माथा पर लात रख देता है। और 80 लड़के का हमने किया था, लेकिन उस बैच को पूरा करने के बाद मुझे लगा कि नहीं, मैं गुजरात को न्याय नहीं कर पा रहा, तो हम केवल पाली सीमित करके छोड़ दिए थे। तो इसलिए कह रहे हैं, अरे बाकी सब लोग भी तो विषय ही पढ़ाया करते थे, हिंदी पढ़ाने वाले जीएस पढ़ा रहे हैं, फिलॉसफी पढ़ाने वाले जीएस, कौन है जो कि प्योर जीएस पढ़ा रहे थे और अभी बाजार में टिके हैं? वो भी तो इतिहास ही पढ़ाते थे, आज जीएस पढ़ा रहे हैं, तो उनको भूगोल कैसे आ जाएगा? या हिंदी लिटरेचर वालों को पॉलिटी कैसे आ जाएगा? या फिलॉसफी वालों को ज्योग्राफी कैसे आएगा? तो जैसे उनको आएगा वैसे पाली वालों को भी हिस्ट्री आएगा। <laughs> तो ये समझिएगा, तो इसलिए ये कोई प्रश्न नहीं है। हाँ, मैं तो गुजरात में ते सत्रह साल से यही काम कर रहा हूँ और दिल्ली में भी तेरह साल से यही काम कर रहा था। तो अब जरा सुनिएगा, तो ये जो है गुजराती हिंदी जो लीजिए, एक पेपर इंग्लिश का होगा, 300 मार्क का है, दोनों का लेवल दसवां धोरण के बराबर होगा, ठीक है। इसमें केवल क्वालिफाई करना है, ये मेरिट में नहीं जुड़ेगा, ये 1750 के अंदर का नहीं है। इसमें आपको यहाँ 75 और यहाँ 75 मैनेज करना है। GPSC में जो 900 मार्क का एग्जाम है उसमें गुजराती 150 मार्क का है और इंग्लिश 150 मार्क का है, ये मेरिट में जुड़ेगा, ये 900 के अंदर है। यही दोनों के स्ट्रेटेजी में फर्क है। लेकिन यहाँ कुछ लोग ये समझते हैं कि गुजराती का ग्रामर का मतलब है कि कोई बढ़िया गुजराती पढ़ाने वालों से पढ़ लेंगे तो हो जाएगा। वो शिक्षक गुजराती का फॉर्मेट बताएगा आपको, यहाँ क्वेश्चन करंट से जुड़ा होता है।
कह देगा आपको कि नए कृषि बिल के संदर्भ में दो खेडूत के बीच संवाद हो रहा है, एक पक्ष में और एक विपक्ष में है, वो संवाद लिखिए। अब कृषि बिल पढ़े हैं तो लिख पाइएगा, नहीं तो गुजराती का टीचर आपको फॉर्मेट ही बता सकता है। ये समस्या है दोस्तों। कह देगा आपको कि नर्मदा के बांध के बढ़ाने के बाद ऊर्जा के क्षेत्र में कुछ हकारात्मक जो है गुजरात में जो आएगा उसके लिए मुख्यमंत्री प्रेस रिलीज कर रहे हैं, आप उनके अंगद सचिव हैं, रिलीज प्रेस रिलीज तैयार करिए। करंट नहीं मालूम है, साइंस टेक तो नहीं लिख पाइएगा। ये डिफरेंस है। अब जहां से UPSC का मेरिट शुरू होगा 1750 मार्क, ये तो क्वालिफाई करना है, यहां तो सब में मेरिट जुड़ेगा। उसके बाद का एग्जाम आप जिस मीडियम में देना चाहते हैं, मैं जब शूटिंग कर रहा हूं तो आज मातृभाषा दिवस है, अपनी मातृभाषा पे गर्व करिए। गुजराती, मराठी, हिंदी, इंग्लिश, जिस मीडियम में देना है आप ये एग्जाम दे सकते हैं। पहला ऐसे पूछेगा निबंध 250 मार्क का, सभी एग्जाम तीन घंटे का है। GPSC में भी तीसरा पेपर निबंध का है 150 मार्क का। लेकिन दोनों में तफावत क्या है? तो आईएएस में ग्रुप ए और ग्रुप बी करके ये दो होंगे, यहां चार ऐसे होगा और यहां चार, आपको कोई एक ऐसे इसमें से चुनना है। लेकिन एक निबंध अधिकतम 1200 शब्दों में होना चाहिए, यानी 2400 शब्द के दो निबंध हो। GPSC में ये तीन ग्रुप में बटा होगा, एबीसी, यहां तीन निबंध, यहां तीन निबंध, यहां तीन निबंध होगा। कोई एक आपको सेलेक्ट करना है तीनों ग्रुप से एक एक, लेकिन यहां 800 शब्द में लिखना है। यही गेम शुरू हो गया कि ये लड़का इधर का निबंध लिखने में गड़बड़ा जाएगा। 1200 शब्द को दबाना इजी है, ज़्यादा को प्रेस किया जा सकता है, कम को खींचना कठिन होता है, आपके सेंटेंस दोहराने लगेंगे, इसलिए यहां से इधर आना कठिन हो जाता है। अब इसके बाद जो है आईएएस में चार पेपर जनरल स्टडीज का होगा, GS one, GS two, GS three, GS four, two fifty, two fifty, two fifty और टू फिफ्टी मार्क का, यानी एक हज़ार मार्क का जीएस, दो सौ पचास मार्क का निबंध। GPSC में तीन पेपर जीएस का होगा, लीजिए घट गया ना, one two three, one fifty, one fifty, one fifty, यही चार को इस तीन में समाहित किया गया है। इसके अलावा एक राइटिंग में फर्क है। आईएएस में सभी पेपर में एक से लेकर दस तक के क्वेश्चन को डेढ़ सौ शब्द में लिखना है और ग्यारह से लेकर बीस तक के क्वेश्चन को ढाई सौ शब्द में लिखना है। तीन घंटे का पेपर होगा, चार हजार शब्द लिखना है। यहां सभी क्वेश्चन को दो सौ शब्दों में लिखना है।
वेरिएशन नहीं है, ठीक। और इसके बाद आप आईएएस में एक कोई सब्जेक्ट लेंगे, 48 विषय है, उसमें से आपको कोई भी एक सब्जेक्ट लेना है जिसके दो पेपर होंगे ढाई सौ ढाई सौ मार्क का। आप जिसमें से ग्रेजुएशन किए हैं वो भी हो सकता है 500, आप बाहर का भी सब्जेक्ट ले सकते हैं। ये आईएएस में एक्स्ट्रा आपके माथे पे आ गया, ठीक है। अब किस विषय से क्या पासिंग रेशियो है, UPSC का एनुअल रिपोर्ट देखिए, वो मैं अपने बंधारण के किताब में रखा हूं। तो ये क्लियर हो गया कि क्या तफावत है दोनों में, अभी नहीं क्लियर हुआ है। अब देखिए जीएस के अंदर दोनों में क्या तफावत है, तब आपको पता चलेगा कि जो मेरे यहाँ बच्चे खाली जीपीएससी बोल के आते हैं तो वो बाद में भले नाराज हो जाते हैं, लेकिन हमारे यहाँ दोनों का फीस भी इसीलिए अलग है और इसीलिए हम लोग बाकियों से ज़्यादा फीस लेते हैं, पहले ही बता देते हैं, क्योंकि हमारा विजन क्लियर है कि मेरे कोचिंग में वो ख़राब नहीं है, लेकिन कांस्टेबल, पीएसआई, तलाटी ये सब नहीं चलता है। हम लोग पूरे के पूरे फोकस्ड हैं या तो आईएएस या तो जीपीएससी, ठीक है। आप ही सोचिए, एक ही फैकल्टी, अब गुजरात का इतिहास भूगोल है तो बात अलग है, मैथ रीजनिंग है तो, बाकी एक ही फैकल्टी भारत का इतिहास तलाटी में पढ़ा रहा है और उसी को पिक करके आप आईएएस में डाल दे रहे हैं और कहते हैं कि मेरे पास आईएएस का भी बैच है, तो बच्चों के साथ मजाक ही कर रहे हैं आप। यही फर्क है दोस्तों। अब देखिए क्या फर्क है। तो सिविल सेवा परीक्षा में जो जीएस वन का पेपर है, इसमें क्या-क्या है, तो इसमें भारत का इतिहास है पहला पार्ट। भारत के इतिहास में जो प्राचीन भारत का पाठ है उससे कल्चर के प्रश्न आते हैं या मध्यकालीन भारत के। गांधार कला शैली यूनानियों की उतनी ही ऋणी थी जितनी ईरानियों की, रोमनों की, तो यहां कल्चर के होंगे। और आधुनिक भारत में कहता है अठारह सौ सत्तावन से सत्रह सौ सत्तावन से पढ़ना है, 18वीं शताब्दी के मध्य से लेकर के आजादी तक का भारत और आजादी के बाद भारत पढ़ना है। जीपीएससी के जीएस वन में भी पढ़ना है भारत का इतिहास, लेकिन यहां जब प्राचीन भारत से क्वेश्चन आता है तो हिस्ट्री ऑप्शनल के जिस प्रकार के प्रश्न आईएएस में आते हैं उस प्रकार के प्रश्न यहां होंगे कि सिंधु घाटी सभ्यता के नगर योजना का वर्णन करें, ठीक है ना, मौर्यों के उदय के उत्पत्ति के कारणों को बतलाएं। और यहां पर नहीं होगा ये, यहां अशोक के शिलालेख पे प्रश्न हो जाएगा। ये दोनों में फर्क है।
तो यहाँ पे इतिहास है, ठीक है। दूसरा पार्ट है जी I S में विश्व का इतिहास, ये अलग से पूछा जाता है। जीपीएससी में विश्व के इतिहास पर कोई सवाल नहीं। उसके जगह पे जीपीएससी में अलग से सांस्कृतिक वारसो है जिससे सवाल आता है, और ये सांस्कृतिक वारसो जो है ये अपना यहाँ प्राचीन मध्यकालीन में ही पूछ लिया जाता है। तीसरा जो पार्ट है जीपीएससी में वो है भूगोल, आईएएस में। जीपीएससी में भी तीसरा पार्ट है भूगोल, लेकिन यहाँ भारत के साथ साथ गुजरात भी पूछेगा, यहाँ भारत और विश्व का ही और भौतिक भूगोल है। <clears throat> लेकिन UPSC में चौथा पार्ट है सामाजिक प्रासंगिकता, प्रासंगिकता जो जीपीएससी में नहीं है। इसका मतलब ये हुआ कि आईएएस का तैयारी करने वाले लड़के को ये दो टॉपिक एक्स्ट्रा पढ़ना पड़ेगा। तो जिस दिन हम लोग ये टॉपिक पढ़ाते हैं उस दिन केवल UPSC के लड़के को एंट्री मिलता है, जो जीपीएससी का बैच का होता है उसके यहाँ मैसेज आ जाता है हॉलीडे। बात समझ में आ गई ना? तो आप ये डिसाइड कर करके पढ़िए कि क्या करना है। तो देखिए पहले दो टॉपिक यहाँ ज्यादा हो गया। अब आइए जीएस टू के अंदर दोनों में क्या तफावत है। जी टू में UPSC में एक टॉपिक हो गया भारत का बंधारण, यानी है राज व्यवस्था, यहां भी वही टॉपिक है भारत का बंधारण, ठीक है, कोई फर्क नहीं। दूसरा टॉपिक यहां नाम तो दिया है वहीवटी व्यवस्था, लेकिन मान लीजिए कि यहां भी है लोक प्रशासन, यहां भी है लोक प्रशासन, लेकिन UPSC में तीसरा टॉपिक जो है वो जीपीएससी में नहीं है, उसका नाम है सामाजिक न्याय, सोशल जस्टिस अलग है, जो कि जीपीएससी में नहीं है। यहां पे चौथा टॉपिक है इंटरनेशनल रिलेशन, आईएएस में स्पेशल 50 नंबर का क्वेश्चन आता है, जीपीएससी के प्रीलिम्स में है। यहां तीसरा टॉपिक है नीति शास्त्र, वो भी आईएएस के सिलेबस का 50% भी नहीं है, 25% है। तो क्या देख रहे हैं कि जब हम लोग आईएएस के बैच वाले को ये दो टॉपिक पढ़ा रहे होंगे उस वक्त जीपीएससी वाले को ये क्लास हम लोग नहीं देते हैं। इतनी तफावत है दोस्तों। आज मैं जानकर यूट्यूब पर विश्वास के बारे में बताने आया हूं कि UPSC और जीपीएससी कह के चलाना आसान है या आरोप लगाना आसान है कि विश्वास में दोनों को एक साथ बिठाते नहीं बिठाते हैं। अब ये दोनों का सिलेबस एक जैसा है और जब आप ही लोग कह रहे हैं कि इसका सिलेबस इसके जैसा हो गया है तो इस बच्चे को न्याय देने के लिए इस दो में बिठाएंगे, लेकिन ये दो टॉपिक उसको नहीं बिठाएंगे।
इस कारण से कि उसका समय बिगड़ेगा। हाँ, अगर वो आईएएस सोच करके आए तो हम उसको बिठाएंगे। इसलिए हमारे यहाँ कंबाइंड बैच होने के बावजूद दोनों में तफावत है, ये ध्यान रखिएगा। बाकी लोग अभी ये चार दिवाली के अंदर मेरा ये प्लानिंग से होता था, इसलिए लोगों को पता नहीं था और लोग कहने लगे थे कि नहीं विश्वास में तो दोनों एक हो, हो गया, नहीं हुआ है, दोनों में ये तफावत है दोस्तों। अब आइए जीएस थ्री के अंदर दोनों में क्या अंतर है। तो जीएस थ्री के अंदर जो है आईएएस में इंडियन इकोनॉमी से सवाल आएगा, GPSC में भी इंडियन इकोनॉमी से सवाल आएगा। यहां पे साइंस एंड टेक्नोलॉजी से सवाल है, GPSC में भी साइंस एंड टेक्नोलॉजी से सवाल है। लेकिन यहां पर्यावरण एक अलग टॉपिक है, GPSC में साइंस एंड टेक के अंदर है। चलिए मान लिए यहां तक दोनों कॉमन है, लेकिन यहां आंतरिक सुरक्षा करके एक अलग टॉपिक है जो GPSC में नहीं है। तो आंतरिक सुरक्षा से संबंधित जब क्लास चलेगा तो उस वक्त GPSC के लड़के को हम लोग नहीं, पांच टॉपिक हम लोग नहीं पढ़ाते हैं मेंस में GPSC के लड़के को। और यहां करंट अफेयर्स है। ये बताने का मूल मकसद यही था दोस्तों कि GPSC के बैच में फीस कम करके लोग कि हम चालीस हजार में दोनों पढ़ा देंगे, ये अपने आपके सब्जेक्ट के गुणवत्ता के साथ समझौता करते हैं। टॉपिक वाइज पढ़ाना है। अब इसके अंदर का चैप्टर पढ़िए तब पता लगेगा कि क्या डिफरेंस है। इसलिए मैं खड़ा हुआ हूं कि आंख खोलिए, इतना बड़ा सिलेबस चार घंटा अगर नहीं पढ़ाएं एक साल पूरा तो नहीं होगा, और दो घंटा वाला में दो साल, यही है मेरा ये पैटर्न, एक और दो, दो और एक साल का। अब आ जाइए जी एस फोर, तो यहाँ कुछ है ही नहीं GPSC में, जी एस फोर में। यहाँ के जी एस फोर में अकेला नीति शास्त्र ढाई सौ मार्क का है, जिसमें कि केस स्टडी ही सबसे ज़्यादा पूछा जाता है, और बाकी एक सौ दस मार्क का विचारक से रिलेटेड सवाल होगा, उनके दे के स्टेटमेंट सवाल पूछेगा। बाकी और भी कई टॉपिक हैं, आप द्वंद्व की स्थिति में आ जाएंगे, ऐसा कोई केस स्टडीज होगा, ठीक है ना। इसमें जो है भावनात्मक संवेग किसको कहते हैं, मैं भी जानता हूं, मैं नहीं बोलता था, इसका मतलब क्या है, वो क्या है, वलन, बहुत बड़ा चीज है वलन। वलन किसको कहते हैं, हम मान लीजिए पढ़ा रहे हैं लेकिन मजबूरी में पढ़ा रहे हों कि नहीं पैसा कमाना है, इसलिए मेरा अंदर से तो वलन है कि क्रिकेट खेलने चले जाएं, तो वलन और जो एक्सपर्टाइजेशन है दोनों एक नहीं है। रुचि और वलन एक नहीं हो सकता है। हो सकता है कि मेरी रुचि परिवार चलाने के लिए इसमें हो, लेकिन मेरा वलन कुछ और कहता हो। तो ये जो है यहाँ नीति शास्त्र का अलग-अलग टॉपिक आप पढ़िएगा देखिएगा जब पढ़ाएंगे, मैं नहीं देता हूं दूसरे को पढ़ाने नीति शास्त्र, मैं स्वयं पढ़ाता हूं, तो देखिएगा कि आपको किस प्रकार से एग्जाम्पल दे दे करके समझाएंगे कि क्या होता है अंतर। तो ये आपको हमने एक ये बताया। अब मेरा प्लानिंग सुन लीजिएगा। जब वन ईयर का कोर्स होता है तो गांधीनगर में हमारा क्लास होता है आठ से दस और साढ़े दस से साढ़े बारह। यहां पर हम लोग प्री पढ़ाते हैं मंडे टू सैटरडे या संडे, माने एक दिन कोई छुट्टी हो या टेस्ट हो, बाकी जो है छह दिन का क्लास लेते हैं। आप अगर ओनली प्री में एडमिशन लीजिएगा तो आपको आठ से दस का ही क्लास मिलेगा। और साढ़े दस से जो है मेन का क्लास चलता है, जिसमें गुजराती अंग्रेजी कंपलसरी से लेकर के सब कुछ होता है। आप अगर यहाँ GPSC के बैच में हैं तो जो जो सब्जेक्ट आईएएस में है उस दिन आपका क्लास नहीं रहेगा, और जो GPSC आईएएस का कॉमन है तो उस दिन आईएएस के ही फैकल्टी आकर के आपको पढ़ाएंगे। अंतर समझ में आ गया दोनों जगह में। अब सुनिएगा, आप कहेंगे कि सर आपने तो अभी कहा कि बिना पीटी पढ़े मेन नहीं पढ़ा जा सकता है। बिल्कुल हमने कहा है, लेकिन नीति शास्त्र पीटी में थोड़े है। तो जब तक इधर प्रीलिम्स में के टॉपिक चलेंगे तब तक मैं नीति शास्त्र पढ़ाऊंगा। लोक प्रशासन पीटी में थोड़े है, उसको मैं पढ़ाऊंगा। तो वैसे पोर्शन सोशल जस्टिस पीटी में थोड़े है, वर्ल्ड हिस्ट्री प्रीलिम्स में थोड़े ही है। तो जो पोर्शन प्रीलिम्स में नहीं है पहले उसको पढ़ाएंगे तब तक जब तक कि यहां आप एंशियंट मेडिवल मॉडर्न वगैरह नहीं कर लें। सब कुछ दोस्तों आयोजनबद्ध तरीके से मैं करता हूं। सिर्फ लड़का वो बाहर जो है ना ख जीरो ग जीरो घ जीरो में, में जा करके परेशान हो जाता है। अगर वो ध्यान लगा करके पढ़े तो एक साल या दो साल अंडर ग्रेजुएट लड़का, 2017 का लड़का मेरे साथ कदम से कदम मिला के चला था, 25 रिजल्ट दिए थे दोस्तों। तो ये ध्यान रखिएगा कि ये जो है आपको इस तरीके से पढ़ाएंगे। और अहमदाबाद, अहमदाबाद में जो है हमारा साढ़े पाँच से साढ़े सात आपका ये हुआ और ढाई से साढ़े चार हुआ। यहां उल्टा होता है, इधर मेन पढ़ाते हैं और इधर प्री पढ़ाते हैं, इस तरीके से जो है। और संडे पूरा दिन चलेगा, वो मेन के सब्जेक्ट मेन होते हैं, ठीक है। तो यहाँ जो है इस तरीके से है, यहाँ मेन और यहाँ प्री। इसमें कॉलेज के लड़के भी आ सकते हैं, इसमें भी कौन सा दो बजे के बाद कौन कॉलेज जाता है भाई, देखते नहीं है कि रखड़ते रहता है कॉलेज का लड़का, हम भी रखड़ते ही रहते थे। तो ये जो है हमारा एक साल और दो साल का कंसेप्ट है। तीन साल का बैच अभी नहीं है दोस्तों, वो जून में आता है, जून में प्लान करेंगे बारहवें के एग्जाम के बाद। दो साल का कोर्स में हमारा स्लोगन है, पहला साल एक साल पूरा में पीटी, और उसके बाद एक साल पूरा में। और अगर आप उसको एक साल में पढ़ना चाहते हैं तो दो घंटे प्रीलिम्स, दो घंटे मेंस, पूरा एक साल पढ़ना है। ये जो है आपको हमने एक ये बता दिया। फीस वगैरह ना तो कोई यूट्यूब पे बताता है और ना हम भी बताने जा रहे हैं। बस इतना ही है कि अभी इस बैच को कोविड नाइन्टीन से अभी हम सब लोग उबरे हैं, सबकी अर्थव्यवस्था कमजोर है, तो फीस में 20% का डिस्काउंट, और उसके लिए फीस के लिए आप ऑफिस के नंबर पे संपर्क कर लीजिएगा। लेकिन जो भी फीस है उसमें 20% का डिस्काउंट है इसी बैच के लिए, जो जून में आने जा रहा है उसमें नहीं, तब तक अर्थव्यवस्था फिर आ जाएगा अपने पटरी पे, तो 20% है। खाली प्री में आएंगे तो प्री के फीस का 20% और प्री कम मेंस में यदि आएंगे तो उसका 20%, वो फाउंडेशन बैच है। या दो साल में भी आएंगे तो उसको इस साल और अगले साल दोनों साल 20% डिस्काउंट देंगे। अब सुनिएगा, फाउंडेशन बैच जो प्री कम मेंस हमारे यहाँ होता है उसका सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि आप एक बार जब पूरा फी भर दिए, गुजरात के किसी कोचिंग में ये दम नहीं है कि वो यूट्यूब पर इतना खुलकर बोले, आपने एक बार फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर का फी पूरा कर दिया या वन ईयर का फीस आपका पूरा हो गया, तो उसके बाद आप जब तक पास नहीं हो जाते हैं दोबारा कोई फीस नहीं भरना है। विश्वास में फ्री ही पढ़ाते हैं। उसके बाद पूरा का पूरा तीन दो तीन बैच तो लड़का ऐसे ही पढ़ता है। हाँ, बाहर जाकर भले बोल देगा कि नहीं खराब है, लेकिन खुद खुद लटके हुए रहता है। तीन साल तक आपको दो आपके फीस के बाद जब तक आप सक्सेस आपको ना मिल जाए, आपका रैंक नीचे हो जाए, उसके बावजूद आपकी कॉपी चेक करेंगे। चिंतन का कॉपी लास्ट में अटेम्प्ट में भी मैं मेंस का चेक किया था, चिंतन डोबरिया जो इस बार 2020 वाला में सेलेक्ट हुआ था, उसका कॉपी चेक किए हैं। वो ट्रेनिंग में था आईएफएस में, लेकिन फिर भी चेक किए हैं। तो वो सुविधा देंगे दोस्तों, नहीं आ पा रहे हैं तब भी। लेकिन हाँ, डिंडोरा नहीं पीटेंगे रोज कि आज मेंस प्रैक्टिस पे क्यों देंगे टेलीग्राम पे भैया। हम अपने बच्चों के लिए जिम्मेदार हैं कि हम दुनिया भर के लिए जिम्मेदार हैं? तो वो नहीं होगा हमारे यहाँ कि आंसर प्रैक्टिस पेपर रोज तीन क्वेश्चन डाल दें। मेरे लड़कों को जो दे रहे हैं उनको छः सात पेपर जो GPSC में हमसे संपर्क किए हैं, मैं उनको मेल कर चुका हूं कि आप प्रैक्टिस करिए, कोविड के कारण आप नहीं आ सकते हैं, और वो भेजे हैं बच्चों को, लेकिन जो संपर्क किया उसको वो फ्री था। तो आप एक बार फी भरिएगा, विश्वास के साथ लाइफ लॉन्ग जुड़िएगा। हाँ, इन फ्यूचर कोई नया मटेरियल डेवलप होता है तो मटेरियल का कॉस्ट देना होगा, क्योंकि फीस में ही मटेरियल है, लेकिन एक बार आपको आपके पढ़ते समय मटेरियल दे दिए होते हैं, ठीक है। और हम मटेरियल से ज़्यादा लिखाने पे भरोसा रखते हैं दोस्तों, लिखने वाला आदमी के दिमाग में आता है। तो अब जब आपको सब कुछ क्लियर हो गया तो अब हम लोग अपने असली काम पे आते हैं कि अब आप जिस बैच में आना चाहते हो, डेमो हो चुका है, आप यदि हमारे गांधीनगर ब्रांच में आना चाहते हैं तो 23 फरवरी से नया बैच शुरू हो रहा है। सातों दिन का आपको टाइम टेबल मिल जाएगा। मंगल, बुधवार और गुरुवार को तोमर सर ही क्लास लेंगे। हफ्ते में तीन दिन मेरा ही लेक्चर होता है, बाकी दिन ही दूसरे फैकल्टी का होता है। और इस बार आधुनिक भारत से क्लास हम वहां पे शुरू कर रहे हैं। गांधीनगर में यदि आप और सुनिएगा, गांधीनगर और अहमदाबाद में इतिहास, भूगोल, संविधान और साइंस टेक, ये चार विषय हम अकेले ही पढ़ाते हैं लड़के को, और चार विषय के लिए ही हम फैकल्टी रखते हैं। इसीलिए मेरे पास फैकल्टी का बाढ़ नहीं होता है और हम इसीलिए चूज करते हैं। आपको भले मेरा फैकल्टी अच्छा नहीं लगे, लेकिन बैकग्राउंड होगा तो ही हम उस आदमी को रखेंगे, बिना बैकग्राउंड वाला हम नहीं रखते हैं। तो आप गांधीनगर में क्लास का टाइमिंग आठ से दस जो लिखे हैं, ये प्रीलिम्स का टाइम है। मेंस के साथ करिएगा तो साढ़े दस से साढ़े बारह, वो दो घंटा भी इसमें जुड़ जाएगा। और ये 307 B block Atria business hub, Sargasan cross road पे। और अगर नहीं मिले तो nine four two six double eight zero five seven seven, ये जो है बड़े अक्षरों में गांधीनगर का लिख देते हैं आपको नंबर कि nine four two six double eight zero five seven seven. इस पे आप संपर्क करिए, जो भी आपको पूछना हो आपको इसका जवाब मिल जाएगा। ये मंगलवार से बैच शुरू हो रहा है। अहमदाबाद में साढ़े पाँच से साढ़े सात का बैच है, लेकिन अगर आप मेंस करना चाह रहे हैं साथ में तो ढाई से साढ़े चार गिनिएगा। मेंस में भी आधे विषय तोमर सर अकेले पढ़ाते हैं, उसके बाद ही कोई पढ़ाता है। तो अब सुनिएगा, 410 RBS complex, old Nataraj cinema, Ashram road, Ahmedabad, ये एड्रेस है। अगर आप वहां फोन से जानना चाहते हैं तो six three five five three nine one nine two eight, और दूसरा नंबर है nine four two double eight zero four one two eight. आप इस पर जो है जो कुछ भी जानना चाहते हैं आप फोन से पूछ सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं, आपको उस पर जवाब मिलेगा। मिस कॉल वाले को विश्वास से जवाब नहीं मिलता है, क्योंकि मिस कॉल वाला बहुत भरोसेमंद लोग नहीं होता है। अब हम लोग आगे बढ़ें। अभी भावनगर में कल से, मैं संडे को शूटिंग कर रहा हूं, कल से शुरू होने जा रहा है डेमो लेक्चर। लेकिन यहां पे 27 फरवरी 2021 को विश्वास एजुकेशन और भारत एकेडमी के संयुक्त उपक्रम से शुरू हो रहा है। 27 फरवरी को शाम को 7 से 9 का जो बैच है ये आपका है, ये प्रीलिम्स का बैच है। यहाँ पर मेंस भी चलाते हैं, ऐसा नहीं सोचिएगा, लेकिन यहाँ मेंस आप जब आएंगे आपसे चर्चा करेंगे उसके बाद चलाएंगे। और चलाते हैं शनि रवि तोमर सर भावनगर में ही होते हैं, पूरा दिन लड़के को बिठा के अकेले पढ़ाते रहते हैं सात सात घंटा, चिंता नहीं करिएगा। और उसमें मेंस ही होता है। तो चूंकि आप फर्स्ट डे आ रहे हैं इसलिए 7 से 9, यहाँ का टाइमिंग स्मूथ नहीं होगा मेंस का, ये ध्यान रखिएगा। 7 से 9 रोज क्लास होगा, शनिवार तोमर सर के साथ फुल डे, रविवार को तोमर सर के साथ फुल डे, जिसमें आधा पीटी आधा मेंस होगा, ये पहले बता देते हैं। ये है पहला बाल Shivshakti lucky avenue complex, Leela circle, Sidsar road, Bhavnagar 2। पहला नंबर भारत एकेडमी का है क्योंकि यही है वो, तो ये आपको पता से लेकर के कुछ भी पूछिएगा तो बता सकते हैं। Nine seven one four two seven two three six five यहाँ पे लिख देते हैं भावनगर का नंबर नाइन, सॉरी पहले वो ला दें भावनगर का, उसके बाद हाँ ये देखिए यहाँ का नंबर है nine seven one four two seven two three six five. तो ये जो है आपका है। और इसके अलावा क्या कहते हैं, म, आपको अगर भारत एकेडमी के बाद अगर आपको लगे कि नहीं विश्वास से भी कुछ पूछना है तो दूसरा मोबाइल नंबर आपके सामने है, इस पर भी आप पूछ सकते हैं, nine four two double eight zero four one two seven, यानी अंतिम में फोर वन टू एट आप लगा दिए तो अहमदाबाद चला जाएगा नंबर, और टू सेवन रखिएगा तो, आ, भावनगर में होगा। तो ये आपके लिए इंफॉर्मेशन था बैच का, जिसको लेकर के आज आपके सामने हम एक लंबा और विस्तृत व्याख्यान दिए, जिसमें आपको UPSC का पूरा सूक्ष्म विश्लेषण करके दिए हैं। उम्मीद करते हैं कि आपको ये पसंद आएगा। और क्लास पे आइए, ऑथेंटिक बुक्स भी बताएंगे, सब कुछ आपको बताएंगे। टेस्ट टॉपिक वाइज लेते हैं, आप आएंगे तो आपको पता चलेगा। तो इसी के साथ अब मैं अपना व्याख्यान पूरा करता हूं। हम लोग मिलते हैं और एक नए भरोसे के साथ कि 2022 हमारा होगा, और 2022 में हम या तो गुजरात, गुजरात के लिए मेन कह रहे हैं कि या तो हम आईएएस होंगे, और अगर थोड़ा बहुत कुछ चूक हुआ तो डिप्टी कलेक्टर पक्का बनेंगे। हम इस भरोसे के साथ पढ़ेंगे। मिलते हैं दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।